नमस्कार, जय CLC। I am Neeraj Chasta, team physics CLC Sikar welcomes you all in first paper solution of mid session test series for NEET 2022। आज हमारा पेपर हुआ है, पहला पेपर था। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग का पेपर अच्छा हुआ होगा और हम लोग चलते हैं पेपर के सॉल्यूशन की तरफ। ठीक है, हमारे पास पेपर में फर्स्ट क्वेश्चन, बेसिकली हमारे पास जो टॉपिक्स रहे हैं वो क्या है, unit, dimension, measurement, error vector, one D motion, relative motion and two D motion. तो देखते हैं कैसा आप लोगों ने परफॉर्म किया है, देखें अपने सॉल्यूशंस को मैच करें। हमारे पास पहला क्वेश्चन दे रखा है, the length and width of a layer are 3.124 metre and 3.002 metres respectively. The area of this layer up to correct significant figures is. हमें एक परत की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः दी गई है और हमें सही सार्थक अंकों में उस परत की परत के क्षेत्रफल के बारे में जानकारी देनी है। ठीक है, हमारे पास लेंथ दे रखी है, लेंथ को अगर अपन चेक करें तो लेंथ अपने पास इतना है, यहाँ पर लेंथ ये रहा 3.124 मीटर और हम लोग को विड्थ, विड्थ जो दे रखा है वो कितना है, विड्थ को बोल रखा है that is 3.002 metre. Area की अगर अपन बात करें तो एरिया हमारे पास क्या जाएगा, लेंथ इनटू विड्थ। अगर अपन इसको देखें तो अभी अगर अपन देखते हैं तो इस डेटा में हमारे पास कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, 4 एस एफ है। और इसमें भी अगर अपन चेक करते हैं तो हमारे पास कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, हमारे पास 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। तो अपना जो रिजल्ट रहेगा वो भी किस ऑर्डर में होना चाहिए, 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स में। अगर यहाँ पर सिग्निफिकेंट फिगर्स कम होते तो अपने रिजल्ट में कम सिग्निफिकेंट फिगर्स होने चाहिए थे। तो अभी अपने पास दोनों फोर, फोर सिग्निफिकेंट फिगर है तो अपना रिजल्ट भी कितने में रहना चाहिए, 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स तक रहना चाहिए। जब हम लोग इस डेटा को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास रिजल्ट बनता है कुछ इस तरह से, that is 9.3782, जहां पर अभी तक मैंने ये जो रिजल्ट लिखा है ये 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स में लिखा है। ठीक है, पर, पर हम लोग को रिजल्ट किसमें देना है, हम लोग को रिजल्ट देना है कितने, 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स में। तो इसको 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स तक हम लोग राउंड ऑफ करेंगे, 4 1 2 3 4, 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स पर राउंड ऑफ करने के लिए रिमूवेबल डिजिट हमारे पास क्या है, 2 है। रिमूवेबल डिजिट 2 है जो 5 से कम है, तो हम लोग इसको क्या कर देंगे, ड्रॉप कर देंगे और हमारा रिजल्ट हो जाएगा 9.378 मीटर स्क्वायर। तो हमारा ऑप्शन बन जाएगा पहले क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर 1, 9.378 मीटर स्क्वायर। एक सिंपल क्वेश्चन है और सिग्निफिकेंट फिगर्स मल्टीप्लिकेशन के बेसिक रूल्स हम लोगों ने यहां पर अप्लाई किए। देखिए चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये बोलता है, if error in measurement of volume of a sphere is 1%, what will be the error in measurement of radius? हम लोग को ये बोला है कि यदि गोले के आयतन के मापन में त्रुटि जो दे रखी है वो 1% हो तो त्रिज्या के मापन में त्रुटि क्या होगी। ठीक है, हम लोग जानते हैं आयतन के लिए v is proportional to, अगर अपन गोले के लिए बोले तो v is proportional to क्या रहेगा, r cube, और अगर अपन इस पर एरर के रूल्स अप्लाई करें तो क्या हो जाएगा, delta v upon v that will be equals to 3, that will be delta r upon क्या हो जाएगा, r।
ये रिलेटिव एरर है, इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगी, परसेंटेज एरर हो जाएगी। यहाँ से अगर अपन देखें तो हमारे पास कितना हो जाएगा, delta R upon R that will be equal to one by three into कितना हो जाएगा, डेल्टा वी अपॉन वी। हम लोग को delta V upon V into hundred की वैल्यू कितनी दे रखी है, दैट इज 1%। ठीक है, तो अगर अपन देखते हैं डेल्टा आर अपॉन आर, मैं रिजल्ट परसेंटेज में रिप्रेजेंट कर रहा हूं, वन बाई थ्री इधर कितना हो जाएगा डेल्टा वी अपॉन वी, जिसकी वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, 1% दे रखी है। तो 1% के अकॉर्डिंग अगर अपन आर में एरर कैलकुलेट करें, percentage error, that will be one by three percent. तो वन बाई थ्री परसेंट ये रहा हमारे पास आंसर। तो दूसरे क्वेश्चन के लिए रिजल्ट जो हो जाएगा हमारे पास क्या हो जाएगा, that will be one by three percent. Simple question, अच्छा सा कॉन्सेप्ट। चलते हैं हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 पर हम लोग चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 ये बोल रहा है a force is applied on a square plate of side L। ठीक है, फोर्स एफ अपन ने अप्लाई किया है और ये बोला है a percentage error in the determination of L is 2%। हमें ये बोल रखा है कि लेंथ में जो परसेंटेज एरर हो रही है, लेंथ के मेजरमेंट में परसेंटेज एरर जो है वो कितनी है, 2% है। And the percentage error in measurement of force that F is 4%। F में कितनी परसेंटेज की एरर हो रही है वो कितनी अपने पास 4% है। What is the percentage error in measurement of pressure? ठीक है, हमें ये बोला हुआ है कि वर्गाकार पट्टिका पर एल के मापन में प्रतिशत त्रुटि अपने पास कितनी है, 2% है, और एफ के मापन में प्रतिशत त्रुटि 4% है, तो दाब के मापन में प्रतिशत त्रुटि कितनी होगी। ठीक है, चलाते हैं। हम लोग जानते हैं प्रेशर क्या रहेगा हमारे पास, pressure force upon area, force upon area. और अगर अपन स्क्वायर प्लेट है तो हमारे पास एरिया कितना हो जाएगा, that will be L square. तो ये हो जाएगा फोर्स अपॉन कितना हो जाएगा, एल स्क्वायर। ठीक है, इस पर एरर के रूल्स अप्लाई करें तो percentage error delta P upon P that will be equals to, errors will be additive, तो यहां पर क्या लिख सकता हूं मैं, डेल्टा एफ अपॉन एफ, और लेंथ पर अगर अपन अप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा अपने पास कितना, two into delta L upon कितना हो जाएगा एल। वैल्यूज पुट करता हूं, delta F upon F, F में फोर्स में कितनी परसेंटेज एरर है वो 4% है, तो ये हो गया अपना कितना 4% plus two into delta L upon L, delta L upon L अपने पास कितना है, that is, that is 2%। ठीक है, तो इसको अगर अपन सॉल्व करते हैं 4% प्लस ये हो जाएगा टू इंटू टू फोर, तो फोर प्लस फोर हमारे पास कितना परसेंटेज एरर बनेगा, that will be 8%। तो percentage error in the measurement of pressure will be 8%, तो 8% हमारा रिजल्ट रहेगा। थर्ड क्वेश्चन का आंसर रहेगा हमारे पास फर्स्ट। ठीक है, दाब में प्रतिशत त्रुटि 8% होगी, तीसरी का पहला आंसर। सिंपल क्वेश्चन। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 पर हम लोग अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 4 जो बोल रहा है हम लोग को वो इस तरह से है, addition of this and this number with regard to correct significant figures will be. ठीक है, सार्थक अंकों के आधार पर इस संख्या तथा इस संख्या का हमारे पास जो एडिशन होगा, योग होगा, वो क्या रहेगा। ठीक है, देखते हैं नंबर्स आपको क्या दे रखे हैं। नंबर्स के लिए अगर अपन बात करते हैं तो पहले आप नंबर लेस से मैं N1 बोल देता हूं, तो N1 की वैल्यू कितनी है 6.75 इंटू कितना चल रहा है ten raise to power 3 centimetre में चल रहा है। ठीक है, नंबर नंबर अपना दूसरा नंबर बोल देते हैं, ये कितना है अपने पास 4.52 इंटू टेन रेस टू पावर कितना चल रहा है अपने पास 2 सेंटीमीटर। तो बेसिकली अगर अपन अभी यहां पर बात करते हैं तो देखो क्या है, ये टेन रेस टू पावर 3 में सेंटीमीटर में है, ये टेन रेस टू पावर 2 में सेंटीमीटर में है। अगर मैं इसके सिग्निफिकेंट फिगर्स देखूं तो इसमें ये सिग्निफिकेंट नहीं है। ठीक है, तो यहां पर अपने पास सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं, 3 एस एफ है। ठीक है, इधर सिग्निफिकेंट फिगर्स की बात करूं तो यहां पर सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं, 3 एस एफ है। ठीक है, तो अपना आंसर जो रहेगा वो इसी तरह से हम लोग को 3 एस एफ के रेंज में देना है, पर उसके लिए अपने को थोड़ा सा पहले ध्यान रखना पड़ेगा। ध्यान क्या रखना है कि एक टेन रेस टू पावर 3 में चल रहा है और एक टेन रेस टू पावर 2 में चल रहा है, तो आप लोग को एडिशन के लिए इनके ऑर्डर को क्या करना पड़ेगा, सेम करना पड़ेगा। जिसके लिए मैं क्या करता हूं, इस N2 को रिप्रेजेंट कर देता हूं। N2 मेरे पास कितना हो जाएगा, इसको मैं टेन रेस टू पावर 3 में लिखता हूं तो ये कितना हो जाएगा 0.452 इंटू टेन रेस टू पावर कितनी हो जाएगी मेरे पास 3 सेंटीमीटर। तो N2 आपका ये हो जाएगा, और आपको बेसिकली इन दोनों को ऐड करना है क्योंकि इनका ऑर्डर टेन रेस टू पावर 3 में है। ठीक है, अभी भी आप देखें तो इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं, 3 ही हैं, तो आप लोगों ने सिग्निफिकेंट फिगर्स को डिस्टर्ब नहीं किया है। अब मैं जब एडिशन करूंगा तो हमारे पास N1 और ये मेरे पास है N2, और इनका एडिशन अगर अपन परफॉर्म करेंगे तो ये बन जाएगा 6.75 into ten raise to power 3, और ये बन जाएगा मेरे पास कितना 0.452 इंटू टेन रेस टू पावर कितना हो जाएगा 3। अब मैं अगर रिजल्ट दूंगा तो रिजल्ट जो है वो डेसिमल के दो प्लेसेस तक मेरे को रिप्रेजेंट करना है। क्यों? क्योंकि इसमें यहां पर ये डेसिमल के दो प्लेसेस तक है। ठीक है, तो इसका रिजल्ट हमारे पास जो बनेगा वो बन जाएगा अपने पास इधर कितना बनेगा, this is 2, 5 and 5 अपने पास 10, ये बनेगा 0, ये बन जाएगा अपने पास 8 और 4 12, तो दिस विल बी 2 और ये जाएगा एक यहां पर, तो ये बनेगा मेरे पास 7 इंटू कितना बन जाएगा ten raise to power 3। But इसका जो रिजल्ट रहना है वो रहना है डेसिमल के दो प्लेसेस तक, क्योंकि आपके पास ये क्वांटिटी में डेसिमल के दो प्लेसेस तक अपने पास डेटा चल रहा है। तो डेसिमल के दो प्लेसेस पर अपन इसको क्या करेंगे, राउंड ऑफ करेंगे। ये तो नॉन सिग्निफिकेंट है, डेसिमल के दो प्लेसेस पर डिजिट टू बी ड्रॉप्ड, जो संख्या छोड़नी है उस वो 5 से कम है, तो अपने पास रिजल्ट जो बनेगा वो क्या बन जाएगा 7.20 इंटू टेन रेस टू पावर कितना बन जाएगा 3। एडिशन के थोड़े रूल्स इस तरह से है कि आपको जो रिजल्ट देना होता है वो हमेशा लीस्ट डेसिमल प्लेसेस तक अपने को रिजल्ट देना होता है, और मल्टीप्लिकेशन में लीस्ट एस सिग्निफिकेंट फिगर्स तक हम लोग को रिजल्ट प्रेजेंट करना होता है। तो यहाँ पर लीस्ट डेसिमल प्लेसेस तक अपना रिजल्ट जो रहेगा that will be 7.20 into ten raise to power 3। एक बढ़िया क्वेश्चन जिसमें थोड़ा सा आप लोग को ध्यान रखना पड़ेगा, 7.20 into ten raise to power 3। Question number 4, answer number 4। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर हमारे पास चल रहा है 5, और 5 ये बोल रहा है कि हम लोग को For measurement of length of true value this, हमारे पास लेंथ की ट्रू वैल्यू जो दे रखी है that is 2.5000 centimetre. Three students present, three students S1, S2 and S3 present their measured values. तीन बच्चों ने अपनी मेजर्ड वैल्यूज प्रेजेंट करी हैं। मेजर्ड वैल्यूज क्या क्या है? एक 2.5 सेंटीमीटर है, एक 2.51 सेंटीमीटर है, एक 2.505 सेंटीमीटर है। Most precise value, precise value is given by, अगर अपन देखते हैं तो कोई वास्तविक मान है हमारे पास, इस लंबाई के लिए तीन विद्यार्थियों ने अपने प्रेक्षण लिए और सबने अपने अपने मान प्रदर्शित किए। तो आपको ये बताया, बताना है कि इन प्रेक्षणों में से सबसे प्रिसाइज या परिशुद्ध मान क्या है। तो अब हमारे पास दो दो चीजें रहती हैं, एक रहता है एक्यूरेसी और एक रहता है प्रिसीजन। एक्यूरेसी का मतलब होता है the closeness to the true value. कहने का मतलब कोई राशि या कोई प्रेक्षित मान अपने वास्तविक मान के कितना समीप है वो उतना ज्यादा एक्यूरेट रहेगा, closeness to the true value, ठीक है। पर आप लोग को अभी क्वेश्चन में एक्यूरेसी नहीं पूछी है, आप लोगों को प्रिसीजन पूछा है, और प्रिसीजन जो होती है वो इंस्ट्रूमेंट की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। प्रिसीजन का मतलब कोई इंस्ट्रूमेंट कितना, कितना रेजोल्यूशन, किस लिमिट तक मेजर कर सकता है, वो प्रिसीजन है। अगर अपन यहां पर देखें तो इस स्टूडेंट ने जो इंस्ट्रूमेंट यूज किया है वो डेसिमल के एक प्लेस तक मेजर करता है, ठीक है। इस स्टूडेंट ने जो इंस्ट्रूमेंट यूज किया है वो डेसिमल के दो प्लेसेस तक मेजर करता है, और इस स्टूडेंट, स्टूडेंट ने जो इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट यूज किया है वो डेसिमल के तीन प्लेसेस तक मेजर करता है। तो प्रिसीजन डेसिमल के जितने ज्यादा प्लेसेस तक कोई इंस्ट्रूमेंट मेजर कर रहा है उसका प्रिसीजन क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा, ठीक है। यहां पर अगर अपन बात करते हैं तो प्रिसीजन जो है वो इस मेजरमेंट का सबसे ज्यादा है, क्योंकि इसमें डेसिमल के ज्यादा प्लेसेस तक मेजरमेंट हो रहा है। ऑल्दो अगर अपन एक्यूरेसी की बात करें तो एक्यूरेसी तो यहां पर ये डेटा और ये डेटा क्या कर रहा है, एकदम मैच कर रहा है, तो इस मेजरमेंट की एक्यूरेसी ज्यादा है, पर इसका प्रिसीजन अभी आप देखिए तो डेसिमल के एक प्लेस, प्लेस तक ही है और इसका प्रिसीजन सबसे कम है, ठीक है। बट अगर अपन इसकी बात करें तो इसका डेसिमल का तीन प्लेसेस तक मेजरमेंट चल रहा है और इसकी, इसका प्रिसीजन क्या रहेगा, सबसे, सबसे ज्यादा रहेगा। ऑल्दो ये इस फर्स्ट के कंपैरिजन में इतना एक्यूरेट नहीं है, फर्स्ट वहां तक मेजर ही नहीं कर सकता। तो यहां पर अपने क्वेश्चन का जो रिजल्ट रहेगा that S three will be more precise, और प्रिसीजन को हम लोग हिंदी में परिशुद्धता बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर एस थ्री के द्वारा दिया गया प्रेक्षण जो रहेगा वो ज्यादा परिशुद्ध रहेगा, ठीक है। तो एक बढ़िया क्वेश्चन जो काफी क्लोज कॉन्सेप्ट्स को एक दूसरे से रिलेट करता है, ठीक है। S three will be more precise. पांचवें क्वेश्चन का आंसर रहेगा हमारे पास थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपन, और क्वेश्चन ये बोल रहा है हम लोग को कि the dimension formula for, for Planck constant और Planck constant and, uh, angular momentum R. Planck constant के लिए और एंगुलर मोमेंटम का जो डायमेंशनल फॉर्मूला रहेगा वो क्या रहेगा, हम लोग जानते हैं angular momentum L that is equals to M V R. तो डायमेंशन फॉर्मूला अगर अपन क्रिएट करें तो ये हो जाएगा एम वन, इसके लिए वी के लिए हो जाएगा कितना L one और ये बन जाएगा मेरे पास कितना टी माइनस वन, और आर के लिए क्या हो जाएगा हमारे पास एल वन। तो अगर अपन एंगुलर मोमेंटम की डायमेंशन की बात करें तो एंगुलर मोमेंटम की डायमेंशन हो जाएगी M one L two T minus one, angular momentum. तो हमारे पास angular momentum M one L two T minus one कहाँ है, एंगुलर मोमेंटम सेकंड पोजीशन पर M one L two T minus one, M one L two T minus one. तो एंगुलर मोमेंटम चल रहा है हमारे पास M one L two T minus one. और अगर अपन यहाँ पर बात करें प्लैंक कांस्टेंट के लिए तो हम लोग जानते हैं हमारे पास क्या रहेगा, angular momentum M V R that is equal to N H upon क्या रहेगा टू पाई, ठीक है। तो इसकी डायमेंशन यहाँ पर प्लैंक कांस्टेंट ये रहा, एन नंबर है और टू पाई डायमेंशन लेस है, तो एच और प्लैंक कांस्टेंट और एंगुलर मोमेंटम की डायमेंशन क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो उसके अकॉर्डिंग अगर अपन बात करते हैं तो इसमें दोनों जो प्लैंक कांस्टेंट है और एंगुलर मोमेंटम दोनों की डायमेंशन क्या रहेगी, सेम रहेगी। उसके अकॉर्डिंग अपना आंसर क्या हो जाएगा, दैट विल बी सेकंड, ठीक है। तो बढ़िया क्वेश्चन है। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन बोलता है which of the following is the dimension of coefficient of friction, निम्न में से घर्षण गुणांक की विमा क्या होगी, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं घर्षण गुणांक में हमारे पास क्या सिचुएशन होती है। हमारे पास friction force that will be equal to mu into क्या रहेगा एन, ये भी फोर्स है ये भी फोर्स है, इसका मतलब ये हमारे पास क्या रहेगा, एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी रहेगी। डायमेंशनलेस क्वांटिटी का मतलब M zero L zero T zero. तो हमारे पास सॉल्यूशन जो बनना है सेवन क्वेश्चन के लिए M zero L zero T zero, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन, हमारे पास सेवेंथ का आंसर रहेगा सेकंड। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हम लोग को बोलता है कि the dimension formula for magnetic fluxes, चुंबकीय फ्लक्स का विमीय सूत्र होगा, ठीक है। वैसे तो इसके बहुत सारे तरीके हैं कि आप फ्लक्स कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, पर हम लोग चलेंगे, हमारे पास फैराडे लेंज लॉ जो है वो होता है हमारे पास पोटेंशियल या EMF induce E will be equal to कितना होता है ये डी फाई अपॉन क्या रहेगा dt, ठीक है। और ई जो होता है ये हमारे पास ईएमएफ इंड्यूस या इसको बोलते हैं अपन वोल्टेज, पोटेंशियल बोलते हैं, ठीक है। तो पोटेंशियल वोल्टेज जो रहता है वो क्या रहता है, potential energy per unit charge, ठीक है। तो देखिए क्या कर रहे हैं अपन, potential energy, energy M one L two T minus two upon charge कितना हो जाएगा हमारे पास एटी। इसको शिफ्ट करते हैं ऊपर तो हमारे पास पोटेंशियल V या E की जो डायमेंशन बन जाएगी ये बन जाएगी कितनी, एम वन ये रह गया मेरे पास कितना एल टू हो जाएगा ये मेरे पास कितना टी माइनस थ्री और ये हो जाएगा मेरे पास ए माइनस वन। ये तो हो गया अपना ई का डायमेंशन। अगर अपने को यहां पर देखना है तो डायमेंशन के अकॉर्डिंग अपन बात करें तो इसको फाइव अपॉन टी लिख देता हूं मैं, और यहां से फाइव के लिए अगर मैं देखूं तो ये कितना हो जाएगा ई इंटू कितना हो जाएगा टी। ये आपके पास टाइम है, या अगर अपन यहां पर बात करें तो डायमेंशन ऑफ फाइव जो हो जाएगी वो dimension of E, dimension of E कितना चल रहा है अपना, ये हो जाएगा M one L two T minus three A minus one, और ये रहा अपना कौन टाइम, तो टाइम अपने पास हो जाएगा टी वन, ठीक है। मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना हो जाएगा M one L two T minus two A minus one. एक बढ़िया और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वैसे फ्लक्स की डायमेंशन आप कैसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, बट आप लोग को हमेशा डायमेंशन कैलकुलेट करने के लिए वो फॉर्मूले याद रखनी चाहिए जिससे आप सबसे इजीली डायमेंशन को कैलकुलेट कर सके। ठीक है, तो हमारे पास डायमेंशन बन रही है M one L two T minus two A minus one, M one L two T minus two A minus one. Option number one, eight का आंसर रहेगा M one L two T minus two A minus one, option number one, आठवें का पहला। एक अच्छा क्वेश्चन, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर, नाइन्थ क्वेश्चन पर चलेंगे हम लोग। नाइन्थ क्वेश्चन ये बोलता है, if force, length and time are taken as fundamental units, dimension formula for mass will be. यदि बल, लंबाई तथा समय को मूलभूत राशियां मानी जाए तो द्रव्यमान का विमीय सूत्र होगा। ठीक है, चलो अभी अगर अपन बात करते हैं तो फोर्स के लिए अभी की डायमेंशन क्या है? अगर अपन बेसिक डायमेंशन की बात करें तो फोर्स की डायमेंशन क्या होती है, M one L one T minus two. ठीक है, ये अपने पास फोर्स की डायमेंशन है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर अपन यहां से मास की डायमेंशन कैलकुलेट करनी है, किस किस में, फोर्स, लेंथ और टाइम की टर्म में, तो फोर्स, लेंथ और टाइम की टर्म में अगर अपने को मास की डायमेंशन कैलकुलेट करनी है तो ये क्या हो जाएगा, इधर से F1 इसको उधर भेजेंगे तो L minus one, ये कितना हो जाएगा T two, F one L minus one T two, F one L, F one L minus one T two. Ninth का आ जाएगा पहला answer F one L minus one T two, इधर नहीं, डन। एक सिंपल क्वेश्चन, आप किस तरह से इसको अरेंज करते हैं, किस तरह से देखते हैं इसको। वैसे हम लोग पावर एक्स वाई जेड करके भी सॉल्व कर सकते हैं, बट यहां पर जब हम लोग को दिख रहा है कि हम लोग को फोर्स की डायमेंशन, बेसिक डायमेंशन पता है, तो मास की डायमेंशन अपन सिंपली कैलकुलेट कर सकते हैं। एक सिंपल क्वेश्चन, एक अच्छा क्वेश्चन। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर टेंथ। यहां पर if LCR represent physical quantities inductance, capacitance and resistance respectively, the combination which does not have dimension of frequency. यदि L, C तथा R क्रमशः प्रेरकत्व, धारिता तथा प्रतिरोध को व्यक्त करे तो निम्न में से कौन सा संयोजन आवृत्ति की विमा प्रदर्शित नहीं करता है? ठीक है, देखो हम लोग जानते हैं, पहली वाली चीजों पर बात करते हैं तो हमारे पास आरसी सर्किट का time constant tau is equals to क्या रहेगा, आरसी, यानी कि अगर मैं वन अपॉन आरसी लिखूं तो ये इसकी डायमेंशन क्या बनेगी, that will be T inverse, जो फ्रीक्वेंसी की डायमेंशन है, यानी कि ये तो प्रदर्शित करता है। हम लोग फ्रीक्वेंसी एलसी ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी का इक्वेशन जानते हैं, one upon two pi under root LC, यानी कि अंडर रूट एलसी, टू पाई तो डायमेंशन लेस है, अंडर रूट एलसी की dimension one upon under root LC की डायमेंशन फ्रीक्वेंसी की डायमेंशन के बराबर रहेगी, यानी कि ये भी फ्रीक्वेंसी की डायमेंशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये भी फ्रीक्वेंसी की डायमेंशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। हम लोग अगर आरएल सर्किट के बारे में बात करें तो आरएल सर्किट के लिए अगर अपन टाइम कांस्टेंट की बात करें तो आरएल सर्किट, ठीक है, हम लोग जानते हैं कि वहां का टाइम कांस्टेंट क्या होता है हमारे पास, एल अपॉन आर।
RL circuit का time constant L upon R. तो यहाँ पर अगर अपन, और अगर आपको ऐसे नहीं देखना है तो आप, अपन ये जानते हैं कि XL, sorry, XL upon R जो रहेगा ये आपके पास क्या है, इंडक्टिव रिएक्टेंस, और आर जो है ये रेजिस्टेंस, ये डायमेंशन लेस रहेगा क्योंकि ये भी ओम में होता है, ये भी ओम में रहता है, तो ये इस तरह से रहेगा। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि हमारे पास सिचुएशन, इसको देखें तो इसको क्या लिख सकता हूं मैं, two pi F L upon क्या लिख सकता हूं R, that is equal to one. या मैं यहां से ये देख सकता हूं टू पाई को अगर मैं डायमेंशन में काउंट नहीं करूं तो डायमेंशन लेस, इसको वन कर देते हैं और इसको शिफ्ट कर देता हूं मैं, तो एल अपॉन are की जो डायमेंशन रहेगी वो वन अपॉन एफ की डायमेंशन रहेगी। L upon R that will be equal to one upon F, और वन अपॉन एफ का मतलब एल अपॉन are जो है वो टाइम कांस्टेंट होता है आरएल सर्किट का, ठीक है। तो यहां से अगर अपन देखें तो आर अपॉन एल के बारे में बात करेंगे तो ये डायमेंशन किसकी रिप्रेजेंट करेगा, फ्रीक्वेंसी की डायमेंशन रिप्रेजेंट करेगा। तो आर अपॉन एल भी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फ्रीक्वेंसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो तीन option one two and three represents dimension of frequency. यहां पर अगर अपन बात करते हैं तो फोर्थ ऑप्शन जो रहेगा ये फ्रीक्वेंसी की डायमेंशन को रिप्रेजेंट नहीं करता है, ठीक है। तो आप नहीं का थोड़ा ध्यान रखें, रिप्रेजेंट नहीं करता है, तो आंसर नंबर टेंथ के लिए आंसर अपना क्या हो जाएगा, फोर्थ आंसर, ठीक है। एक सिंपल क्वेश्चन, चल, चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन ये बोलता है हम लोग को that the physical quantity having dimension of M zero L two T minus two, भौतिक राशि जिसकी विमा M zero L two T minus two होगी वह है भौतिक राशि। तो यहां पर हम लोग अगर देखें तो सिंपल अगर अपन बेसिक फॉर्मूलों के अकॉर्डिंग चलते हैं तो हमारे पास एक इक्वेशन रहती है Q is equals to क्या रहता है एम एल, जहां पर एम मास है और एल को क्या बोलते हैं हम लोग, लेटेंट हीट बोलते हैं, जहां पर क्यू क्या है, heat. Heat is a form of energy और इसकी वजह से इसकी डायमेंशन जो रहेगी वो एनर्जी की डायमेंशन की क्या रहेगी, बराबर रहेगी। तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, M one L two T minus two. इधर अपने पास ये मास है तो ये हो जाएगा मास, और ये है आपके पास latent heat, latent heat M से एम कैंसिल, और अगर अपन डायमेंशन ऑफ लेटेंट हीट ध्यान रखें ये लेटेंट हीट है एल, ये कितना हो जाएगा हमारे पास L two T minus two, या इसको अपन लिख सकते हैं M zero L two T minus two. तो लेटेंट हीट की dimension M zero L two T minus two रहेगी, ठीक है। तो लेटेंट हीट इधर से, तो हमारे पास इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर नंबर हो जाएगा second, latent heat Q is equal to M L. और उसके लिए आप बाकी क्वांटिटीज के लिए भी हीट करंट जो होता है, हीट करंट हमारे पास H is equal to D Q upon D T होता है, ठीक है। अगर अपन स्पेसिफिक हीट की बात करें तो स्पेसिफिक हीट के लिए हम लोग यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं Q is equal to M S delta T. और अगर अपन थर्मल कंडक्टिविटी की बात करें तो थर्मल कंडक्टिविटी के लिए हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं, अगर अपन हीट करंट की बात करें then will that will be K A upon L into कितना हो जाएगा डेल्टा टी। इनके अकॉर्डिंग इनकी डायमेंशंस भी कैलकुलेट कर सकते हैं, बट ये एक सिंपल डायमेंशन जो सीधी दिख रही है और केवल इसमें मास नहीं है और ये एनर्जी की डायमेंशन है, तो अपन ने सबसे सिंपल फॉर्मूला जो पहले था उसको पिक किया कि लेटेंट हीट इसमें एक फर्स्ट हिट होना चाहिए, ठीक है। हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। अगला क्वेश्चन, In wave equation y equals to a sin omega t minus kx, x and y are given in meters. Okay, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। T is in seconds, then the dimension of term a omega upon k will be. ठीक है, अब इसको सॉल्व करने के अलग-अलग तरीके हैं। तरंग समीकरण y equals to a sin omega t minus kx में x y मीटर में दिए गए हैं तथा t सेकंड में हो, तो इस टर्म की डायमेंशन आप लोग को कैलकुलेट करनी है। ठीक है, तो मैं आप लोग को थोड़ा, थोड़ा सा वेव का जो नॉलेज है उसको यूज करूंगा। ठीक है, वैसे तो मैं इसको और भी तरीकों से सॉल्व कर सकता हूं, बट यहां पर अगर अपन देखें तो ये मेरे पास a है और ये है अपने पास ओमेगा अपॉन k, और अपन जानते हैं speed of wave is given by omega upon k। तो ये बेसिकली आपके पास क्या हो जाएगा, a into v। A हमारे पास एम्पलीट्यूड है और एम्पलीट्यूड की डायमेंशन जो रहेगी वो y की डायमेंशन, यानी कि y की डायमेंशन क्या है अपने पास, लेंथ है, उसके बराबर रहेगा। तो ये हो जाएगा आपके पास लेंथ, क्योंकि आगे जो साइन लिखा हुआ है वो तो डायमेंशन लेस है, sine theta cos theta dimension less रहेंगे। और ये है अपने पास v, this is speed, speed की डायमेंशन होती है L1 t minus one. तो अगर अपन यहाँ पर इस टर्म की डायमेंशन की बात करेंगे तो this dimension of this term will be equal to L2 t minus one. एक सिंपल तरीका, ठीक है। आप इसमें यूं भी देख सकते हैं कि अगर अपन ओमेगा की बात करें तो ओमेगा की डायमेंशन जो रहेगी ये डायमेंशन लेस क्वांटिटी रहेगी, तो ओमेगा की डायमेंशन, मैं डायमेंशन की बात करूं तो ओमेगा की डायमेंशन जो रहेगी वो t minus one रहेगी। अगर अपन k की बात करें तो k की डायमेंशन जो रहेगी, सॉरी, k की डायमेंशन जो रहेगी that will be L minus one. तो ऐसे भी अपन चल सकते हैं कि a की डायमेंशन L, ओमेगा की डायमेंशन t minus one और k की डायमेंशन नीचे रहेगी L minus one, तो ये ऊपर जाएगा तो आपके पास क्या हो जाएगा L two T minus one. कैसे भी सॉल्व करें, सिंपल क्वेश्चन है। L two T minus one हमारा रिजल्ट रहेगा, L two T minus one, L two T minus one, option number two. Twelve का अपना आंसर हो जाएगा टू। ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन बोलता है हम लोग को that which of the following is a scalar quantity. निम्न में से अदिश राशि होगी, द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है, और वैद्युत क्षेत्र एक सदिश राशि है, त्वरण एक सदिश राशि है, वैद्युत धारा एक अदिश राशि है। ठीक है, ये सदिश नियमों का पालन नहीं करती है और आवेश संरक्षण सिद्धांत पर आवेश संरक्षण और आवेश एक अदिश राशि है, वैद्युत धारा भी क्या रहेगी, एक अदिश राशि या इलेक्ट्रिक करंट एक स्केलर क्वांटिटी रहेगी क्योंकि ये चार्ज कंजर्वेशन को फॉलो करती है। ठीक है, और चार्ज एक स्केलर क्वांटिटी है तो करंट भी एक स्केलर क्वांटिटी रहेगी। डन, हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पर। Question number 14, 14, What is the dot product of two vectors having magnitude 3 and 5 and angle between them is 60 degree? दो सदिश जिनके परिमाण 3 तथा 5 हैं वह उनके मध्य कोण 60 डिग्री है तो उनका अदिश गुणन होगा। ठीक है, चलते हैं डॉट प्रोडक्ट। डॉट प्रोडक्ट क्या होता है हमारे पास, A vector dot B vector that will be equal to A B cos theta.
ठीक है, जहां पर ए का मैग्नीट्यूड अपने को कितना दे रखा है 3, बी का मैग्नीट्यूड कितना दे रखा है अपने को 5, ठीक है, और कॉस अपने पास चल रहा है कितना 60, कॉस 60 साइन 30 वन बाई टू, और ये हो जाएगा अपने पास तीन इंटू पांच fifteen into one by two, that will be seven point five, seven point five. तो हमारा रिजल्ट रहेगा 7.5। सिंपल क्वेश्चन, समझदारी की बात है। आप ये ध्यान रखें कि ये 3.5 जो लिखा हुआ है ये डॉट प्रोडक्ट नहीं है, ये डॉट प्रोडक्ट हमेशा अगर लिखा जा रहा है तो वेक्टर क्वांटिटी होनी चाहिए दोनों तरफ, ठीक है, ध्यान रखने वाली बात है। दिस फोर्टीन, 14 का रिजल्ट रहेगा हमारे पास सेकंड आंसर, ठीक है, 7.5। एग्जाम्पल क्वेश्चन बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हम लोग को बोल रहा है that a vector A points vertically upwards and B points towards north, vector product A cross B is. एक सदिश A ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर तथा सदिश B उत्तर दिशा की ओर हो तो सदिश गुणन A cross B होगा। A cross B right hand rule. हमारे पास A को बोल रखा है A points vertically upward, vertically upward ये हो गया, ठीक है। इधर डायरेक्शंस बना देते हैं, इधर ये रहा मेरे पास कौन, ये रहा मेरे पास अपना नॉर्थ, ये हो गया अपने पास साउथ, ये हो जाएगा अपने पास इधर वेस्ट, ये हो जाएगा अपने पास ईस्ट। एक वेक्टर जो है ए वेक्टर जो वर्टिकली अपवर्ड है, तो यहां से ये हो गया वर्टिकली अपवर्ड, ठीक है। अब बी पॉइंट्स टुवर्ड्स नॉर्थ, तो बी वेक्टर जो है this is A vector, B vector अपने पास इधर की तरफ है, तो A cross B right hand rule, A cross B ये रहेगा अपने पास वेस्ट, वेस्ट की तरफ, तो ए क्रॉस बी की डायरेक्शन बननी चाहिए अलोंग वेस्ट या पश्चिम की और, अलोंग वेस्ट। 15 का आंसर रहेगा फर्स्ट। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। हम लोग को ये बोला हुआ है the angles which the vector this three i plus six j plus two k cap makes with coordinate axis. सदिश तीन आई प्लस छह जे प्लस टू के द्वारा निर्देश अक्षों के साथ बनाए गए कोण होंगे, ठीक है। हम लोग जानते हैं, अगर अपन यहां पर सिंपल तरीके से बात करते हैं तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इस वेक्टर के मैग्नीट्यूड की। वेक्टर का मैग्नीट्यूड अंडर रूट थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन प्लस अंडर रूट सिक्स का स्क्वायर, ये हो जाएगा मेरे पास कितना थर्टी सिक्स प्लस क्या हो जाएगा टू का स्क्वायर जो हो जाएगा मेरे पास फोर, तो ये बन जाएगा मेरे पास forty and nine forty nine and a magnitude of A will be equals to seven. अब हम लोग यहां पर ये जानते हैं that direction cosines of a vector, direction cosines ये होती है अपने पास cos alpha that is a x upon a, A x की वैल्यू कितनी है तीन, तो थ्री अपॉन कितना हो जाएगा सेवन। तो अगर अपन अल्फा की बात करें तो this will be cos inverse three upon क्या हो जाएगा seven, cos inverse three upon seven, cos inverse three upon seven, cos inverse three upon seven. एक इसमें चल रहा है, एक इसमें चल रहा है। अगर अपन कॉस बीटा कॉस गामा की बात करेंगे तो कॉस बीटा के अकॉर्डिंग बीटा की जो वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी cos inverse A y upon A, A y कितना है छह बटा सात, तो ये कितना हो जाएगा six upon seven, six upon seven.
और अगर अपन गामा की बात करेंगे then gamma will be equal to cos inverse A Z upon A. A Z कितना अपने पास 2, तो ये हो जाएगा टू अपॉन सेवन। तो ये तीनों एंगल्स हमारे पास यहाँ पर आ चुके हैं, three upon seven, six upon seven, two upon seven, three upon seven, six upon seven, two upon seven, और कहीं नहीं है, ठीक है। तो हमारा इसका रिजल्ट रहेगा 16 का आंसर रहेगा answer number 1। Direction cosines, simple concept, cos alpha, cos beta, cos gamma, A x upon A, A y upon A and A Z upon A. चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। The component of this vector 2i plus 3j along vector this is, सदिश 2i plus 3j का सदिश i plus j के अनुदिश घटक होगा, ठीक है। घटक अगर अपन बात करें कंपोनेंट, कंपोनेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं हम लोग, यहां पर क्या रहेगा हमारे पास, इसको अपन a बोल देते हैं और इसको अपन क्या बोल देते हैं b। तो component of a vector along b vector that will be equal to a cos theta, जिसमें मैं क्या करता हूं b से मल्टीप्लाई और b से क्या कर देता हूं डिवाइड, तो ये ऊपर बन जाएगा a b cos theta. A B cos theta का मतलब हो जाएगा a vector dot b vector upon magnitude of क्या हो जाएगा अपना b, यानी कि दोनों का डॉट प्रोडक्ट अपॉन जिसके ऊपर कंपोनेंट लिया जा रहा है उसका मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो किसके, किस पर कंपोनेंट लिया जा रहा है, इस पर या अलोंग वेक्टर जिसके अलोंग कंपोनेंट लिया जा रहा है, बी के अलोंग आई प्लस जे के अलोंग कंपोनेंट लिया जा रहा है, तो इसका जो मैग्नीट्यूड रहेगा वो डिनोमिनेटर में आएगा। ये याद रखने का तरीका है। अभी पहले दोनों का dot product two into one dot product A dot B, two into हो जाएगा वन प्लस हमारे पास क्या हो जाएगा three into one upon magnitude of B, इसका magnitude under root one square plus one square, तो ये हो जाएगा वन प्लस वन, तो बेसिकली ये बन जाएगा अपने पास कितना five upon under root two, five upon under root two, seventeen का आंसर बन जाएगा five upon under root two, that is question number, no sorry answer number 1, option number 1। Simple, हमेशा component of a vector along B vector ये बनेगा हमारे पास A dot B upon B, जिसके अलोंग कंपोनेंट लिया जा रहा है वो डिनोमिनेटर में मैग्नीट्यूड की फॉर्म में आएगा, ठीक है। एक याद रखने लायक बात है। चलते हैं हम लोग 18 क्वेश्चन पर, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। 18 क्वेश्चन बोल रहा है two vectors A and B are such that A plus A vector plus B vector is equal to C vector, ठीक है, and C square that is equal to A square plus B square plus under root three A B, ठीक है। If theta is the angle between positive direction of A vector and B vector, then दो सदिश ए और बी इस प्रकार हैं कि ए सदिश प्लस बी सदिश बराबर क्या रहेगा हमारे पास सी सदिश, जहां पर हम लोग को ये बोल रखा है that C square that is equal to A square plus B square plus under root three A B. यदि थीटा ए और बी की धनात्मक दिशाओं के मध्य बनने वाला कोण हो तो अपने को आंसर में थीटा की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या देख सकते हैं अपन, यहाँ पर C square will be equal to A square plus B square plus two A B cos क्या हो जाएगा अपने पास थीटा।
ठीक है, अगर अपन इन दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करें, C square C square, A square A square, B square B square, तो हम लोग को यहाँ पर ए बी भी आ रहा है, ए बी आ रहा है, तो two cos theta, two cos theta की वैल्यू कितनी आ रही है अपने पास, रूट थ्री। तो यहाँ से कॉस थीटा की वैल्यू अगर अपन बोलें तो this will be root three upon कितना हो जाएगा, टू। यहाँ से अगर अपन थीटा बोलें तो कॉस में root three by two, cos root three by two, cos तीस साइन साठ, root three by two, this will be thirty degree. Thirty degree को अपन बोलेंगे तो ये कितना हो जाएगा, pi by six. Theta will be equal to pi by six. Option number अपना हो जाएगा थ्री। एटीन का अपना बन रहा है रिजल्ट थ्री। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन बोल रहा है हम लोग को, if angle between a vector and b vector is theta then value of b vector dot a cross b will be. यदि a सदिश तथा b सदिश के मध्य कोण थीटा हो तो b dot a cross b का मान होगा। ठीक है, अभी अपन सबसे पहले क्या करते हैं, एक छोटी सी समझाने के लिए मैं क्या कर रहा हूं, इसको एक c vector consider कर लेता हूं। C vector that is equal to a vector cross क्या रहेगा, b vector. ठीक है, और क्रॉस प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी क्या रहेगी कि c vector जो रहेगा वो a vector के परपेंडिकुलर रहेगा और c vector जो रहेगा वो आपका b vector की भी क्या रहेगा, परपेंडिकुलर रहेगा। सिंपल। ठीक है, तो यहां से अगर अपन देखें तो अपने को क्या कैलकुलेट करना है, b vector dot c vector effectively calculate करना है। और अपने को ये पता है कि c vector जो है वो b vector के परपेंडिकुलर है, c vector b vector के परपेंडिकुलर है, तो डॉट प्रोडक्ट में दो वेक्टर जब परपेंडिकुलर होता है तो अपन लिखेंगे क्या इसको, बी सी कॉस थीटा, जहां पर थीटा जो है इन दोनों के बीच में बनने वाला एंगल है वो कितना हो जाएगा 90, कॉस 90 की वैल्यू जीरो। डॉट प्रोडक्ट दो वेक्टर परपेंडिकुलर, एक सिंपल प्रॉपर्टी, एक important property, if two vectors are perpendicular their dot product will be zero. Done. 19 का हमारा आंसर रहेगा zero, that will be option number 4। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 20 पर। 20, question number 20, if a vector and if a and b are two vectors then the value of this term, क्या बोल रखा आपने को, a vector plus b vector cross, ये हो जाएगा मेरे पास b vector minus अपना क्या है a vector. ठीक है, क्रॉस प्रोडक्ट हम लोग को सॉल्व करना है तो देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले क्रॉस प्रोडक्ट में ऑर्डर का अपने को हमेशा ध्यान रखना है, जिस तरह से जो मल्टीप्लिकेशन चल रहा है उसी तरह से वो मल्टीप्लिकेशन अपने को परफॉर्म करना है। सबसे पहले इसका इससे क्रॉस प्रोडक्ट ये हो जाएगा आपके पास क्या, ए वेक्टर क्रॉस क्या हो जाएगा अपना बी वेक्टर। ठीक है, प्लस अब इसका इससे, तो ये दूसरी टर्म जो बननी है ये अपने पास प्लस नहीं बनना है, वैसे तो माइनस बनना है, पर आगे चल के जीरो हो जाएगा। A vector cross A vector, तो ए क्रॉस ए अपना क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा वैसे भी। ठीक है, तीसरी टर्म आगे बनेगी अपने पास प्लस बी वेक्टर क्रॉस अपना कौन हो जाएगा, B vector, B cross B. और चौथी टर्म जो बननी है वो बनेगा ये माइनस, और पहले अपने पास बी वेक्टर आ रहा है तो पहला बी वेक्टर, फिर क्या हो जाएगा तुम्हारा ए वेक्टर। ठीक है, इसकी वैल्यू बनेगी हमारे पास जीरो, इसकी वैल्यू भी बनेगी हमारे पास जीरो, तो हमारे पास इफेक्टिवली टर्म बन गई A vector cross B vector minus हमारे पास टर्म हो चुका है, ये है अपने पास कौन, B vector minus क्या बच जाए, बी वेक्टर क्रॉस क्या बच जाएगा, क्रॉस ए वेक्टर। ठीक है, अब अपन क्रॉस प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी जानते हैं दैट ए क्रॉस बी और vector A cross B that is equal to minus of vector B cross A. तो यहाँ पर अगर अपन लिखना चाहते हैं तो मैं इसको पॉजिटिव सेंस में लिखूं तो I can write this is A vector cross B vector, और इसको पॉजिटिव करता हूं तो मैं इनका, इनको एक्सचेंज कर सकता हूं, that is plus A vector cross क्या हो जाएगा, B vector. A cross B और ए क्रॉस बी कितना हो जाएगा, टू इंटू क्या हो जाएगा, ए क्रॉस बी। तो अपना रिजल्ट रहेगा two A vector cross B vector, two A cross B, two B cross A नहीं, two A cross B. Okay, तो वापस से इसको फ्लिप कर देता हूं, इसका आंसर ये भी हो सकता है, ए क्रॉस बी को अपन फ्लिप करके लिख सकते हैं दैट is to तो टू, और इसको लिख सकते हैं माइनस ऑफ अपन क्या बोल सकते हैं, B vector cross A vector. तो minus of two minus two B vector cross A vector, minus two B cross A vector. ठीक है, एक बढ़िया क्वेश्चन है। ट्वेंटियथ का आंसर रहेगा अपने पास कितना, टू। बीसवें क्वेश्चन का आंसर सेकंड। थोड़ा सा इसमें ध्यान रखने वाली बात है कि किस तरह से आप क्रॉस प्रोडक्ट में, क्रॉस प्रोडक्ट में हमेशा एक प्रॉपर्टी आप ध्यान रखेंगे ऑर्डर के लिए, A vector cross B vector that is equal to minus of B vector cross A vector. इसका अपन ने अभी इसी क्वेश्चन में दो तीन बार यूज कर लिया है, तो आप लोग हमेशा इसको ध्यान रखें। क्रॉस प्रोडक्ट में ऑर्डर का इंपॉर्टेंस हमेशा रहता है। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। 21, A boy moves from A to B with uniform speed VU and then returns to A with uniform speed VD, then the average speed of this round trip will be. एक लड़का A से B तक एक समान चाल VU से चलता है तथा पुनः A पर एक समान चाल VD से लौटता है, तो इस चक्कर के दौरान औसत चाल होगी। ठीक है, तो सॉल्व करते हैं। ये रहा अपने पास पॉइंट नंबर A, यहां से अपन जा रहे हैं, कहां पर जा रहे हैं, B पर जा रहे हैं। डिस्टेंस में ले लेता हूं दोनों के बीच में कितनी, D। यहां से जा रहे हैं किससे, VU से, वापिस आ रहे हैं अपन किससे, VD से। चलो, अगर अपने को V average बोला है तो average speed that is total distance upon क्या हो जाएगा अपने पास, टोटल टाइम। टोटल डिस्टेंस, आप जा रहे हैं और आप वापस आ रहे हैं तो टोटल डिस्टेंस कितनी ट्रेवल कर रहे हैं, डी जाना और डी वापस आना, ठीक है, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, टू डी अपॉन यहां पर पहला टोटल टाइम। टोटल टाइम का मतलब यह है कि मेरे को जाने में अगर टाइम लग रहा है टी वन, मेरे को आने में टाइम लग रहा है टी टू, तो टोटल टाइम कितना हो जाएगा मेरे पास, T one plus T two. ठीक है, अब आपको जाने की डिस्टेंस पता है, जाने की स्पीड पता है, तो हम लोग जाने का टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं। ये बन जाएगा मेरे पास कितना, टू डी अपॉन टी वन, इधर का टाइम, इसको बोल सकता हूं मैं डी अपॉन कितना हो जाएगा, V U प्लस ये हो जाएगा आने का टाइम, आने में भी कितना आ रहे हैं, डी आ रहे हैं, और किस स्पीड से आ रहे हैं, वीडी से आ रहे हैं, तो हमारे पास आने में जो टाइम लगेगा वो कितना हो जाएगा, डी अपॉन वीडी। ठीक है, डी से डी से डी कैंसिल, इनका एलसीएम लेके ऊपर शिफ्ट करूँगा तो this will be two V U V D upon कितना हो जाएगा, V U plus V D. तो ये अपना रहेगा रिजल्ट जो बनेगा option number one. Option number one, 21 का ऑप्शन नंबर 1 एक सिंपल क्वेश्चन है, ये बहुत ही ज्यादा फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस में आता है, मतलब कि ये आपको हर जगह पर मिल सकता है, but you should take care कि, कि अगर आप लोग को इस तरह से सिचुएशंस दी हैं तो हमेशा एवरेज स्पीड क्या रहेगी, total distance upon total time. बस सिचुएशंस को सॉल्व करो, फिर जो भी सिचुएशन दे रखी है टाइम कहां से कैलकुलेट करूंगा, डिस्टेंस कहां से कैलकुलेट करूंगा, ऐसे अपन इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, एक सिंपल क्वेश्चन 21 का ऑप्शन नंबर रहेगा हमारा फर्स्ट। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 22, 22 if a car covers two by fifth of total distance with speed v1, okay, okay, and three by fifth of total distance with speed v2, okay, then average speed is. तो देखो उसी का एडवांस क्वेश्चन हो गया, पिछले वाले क्वेश्चन का थोड़ा सा एडवांस। ठीक है, let us consider हमारे पास टोटल डिस्टेंस जो है वो कितनी है, d है, तो इसका two by five portion, two by five portion को मैं इतना बोल देता हूं, ये अपना टू बाई फाइव पोर्शन है। ठीक है, तो इसको कितना लिख सकता हूं मैं, टू डी अपॉन फाइव, बाकी बचा हुआ कितना हो जाएगा, थ्री डी अपॉन कितना हो जाएगा, फाइव। इसको कितने से चला जा रहा है, इसको चला जा रहा है कितने से, we one से, इसको चला जा रहा है कितने से, we to से। तो बस अपने को एवरेज स्पीड कैलकुलेट करनी है। एवरेज स्पीड, वापस से वही बात, वी एवरेज अपने पास कितना हो जाएगा, total distance upon total time. Let's say इस पूरे रास्ते में अपने को जो टाइम लग रहा है, इस पहले सेक्शन में कुछ टी वन टाइम लगा है और दूसरे सेक्शन में कुछ अपने को टी टू टाइम लगा है। ठीक है, तो इसको देखें अगर अपन, तो टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस अपने पास कितनी है, D. This is the total distance जिसके दो डिवीजन अपन ने यहां पर करके रखे हुए हैं। Are you getting this point? ठीक है, अपॉन हमारे पास क्या हो जाएगा नीचे, अगर अपन टोटल टाइम की बात करें तो इस सेक्शन में कितना टाइम लगा है, टी वन टाइम, और इस सेक्शन में कितना टाइम लगा है अपने को, टी टू टाइम। ठीक है, तो यहाँ पर टाइम की अगर अपन बात करें तो this will be T one plus क्या हो जाएगा अपना टी टू। कोई दिक्कत किसी को नहीं? यहाँ पर V average this is D upon T one. अब यहां के टाइम की बात करता हूं तो यहां की डिस्टेंस अपॉन यहां की स्पीड, क्या बात समझ आ रही है? तो टी वन की अगर अपने को वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो this will be two D upon five upon क्या हो जाएगा we one, तो ये हो जाएगा two D upon five V one. यहाँ अगर यहां पर मैं देखूं तो अगर यहां का टाइम चाहिए तो distance upon speed, distance upon speed, this is two D upon five अपॉन v1 आएगा तो वो v1 जो रहेगा वो 5 के साथ आ जाएगा। अगर मैं यहाँ का टाइम कैलकुलेट करूँ तो यहाँ का टाइम, यहाँ की distance that is 3d upon कितना हो गया 5 अपॉन क्या आ जाएगा तुम्हारा v2, तो ये v2 जो है ये 5 के साथ चला जाएगा और ये बन जाएगा 3d upon कितना हो जाएगा 5v2। Values put करता हूं, यहाँ पर बन जाएगा ये कितना 3d upon कितना हो जाएगा 5v2। LCM लेंगे, लेके अपन क्या करेंगे इसको सॉल्व करेंगे। एक तो d से ये d से ये d cancel हो रहा है, LCM 5 v1 v2 LCM आएगा जिसको मैं ऊपर शिफ्ट कर रहा हूं, तो इसका रिजल्ट बनेगा 5 v1 v2 upon LCM में इधर अपन ने 5 ले लिया, v1 इसके साथ चला जाएगा, v2 इसके साथ चला जाएगा, तो हमारे पास बन जाएगा 3 v1 plus कितना बन जाएगा ये 2 v2। ये अपना रिजल्ट रहेगा। ठीक है, फिर से आपको गिवन कंडीशंस में टाइम्स को या डिस्टेंसेस को कैलकुलेट करना है और उसके अकॉर्डिंग हमारा रिजल्ट बन जाएगा 5 v1 v2 upon 3 v1 plus 2 v2, 3 v1 plus 2 v2। Option number रहेगा हमारा फोर्थ। तो 22 का आंसर बन जाएगा हमारा fourth option. Are you getting? ठीक है, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 23 पर चलते हैं। 23, 23 ये बोल रहा है that a particle have initial velocity of 3i cap plus 4j cap and the acceleration of this, ये रहा एक्सेलरेशन अपने पास 0.4 i cap plus 3j cap, its speed after uh, 10 second is, speed after 10 second. ठीक है, बात करने के लिए हम वैसे तो वेक्टर फॉर्म में भी यूज कर सकते हैं। Final velocity v vector that will be equals to u vector plus क्या हो जाएगा a vector into t। अगर आप इनको अलग अलग सॉल्व करना चाहते हैं तो x direction में vx that will be equals to ux plus क्या हो जाएगा ax into t। Ux की वैल्यू ये रहा अपने पास 3 प्लस ax की वैल्यू, ax की वैल्यू कितनी है अपने पास 0.4 इंटू t की वैल्यू, टाइम कितना अपने पास 10, तो 10 इंटू 4 ये हो जाएगा मेरे पास कितना 7। तो vx की वैल्यू 7 आ गई है। Vy की भी बात करूं तो uy plus क्या हो जाएगा मेरे पास ay into t, uy की वैल्यू uy ये रहा अपने पास 4 प्लस इधर कितना अपने पास 0.3 इंटू कितना हो जाएगा टाइम अपना 10, तो फिर से ये भी कितना बन जाएगा 7। तो अगर अपने को फाइनल वेलोसिटी वेक्टर देना है तो फाइनल वेलोसिटी वेक्टर बन जाएगा 7 आई कैप प्लस कितना हो जाएगा 7 जे कैप। क्या बात समझ में आ रही है? सिंपल क्वेश्चन है, बस दोनों डायरेक्शन में अलग अलग सॉल्व कर रहे हैं। और अगर इसके मैग्नीट्यूड की बात करूं, जो इसका जो स्पीड हो जाएगा तो that will be under root of 7 square plus क्या हो जाएगा 7 स्क्वायर, जिसको अपन लिख सकते हैं this be 7 under root 2 units, 7 under root 2। हमारे पास 23 का आंसर नंबर हो जाएगा 2, 23 आंसर नंबर 2। एक सिंपल क्वेश्चन जिसमें इक्वेशन ऑफ मोशन अपन ने यूज करी है। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 24 पर। 24 A car starts from rest and accelerates uniformly to a speed of 180 kilometer per hour in 10 seconds. ठीक है, the distance covered by car in this time interval will be. Okay, ठीक है, एक कार विरामावस्था से प्रारंभ होकर एक समान त्वरण से 10 सेकंड में 180 किलोमीटर पर आवर की चाल प्राप्त करती है। कार द्वारा इस समयांतराल में तय की गई दूरी होगी। ठीक है, क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप थोड़ी सी सावधानी इस क्वेश्चन में रखेंगे। सावधानी ये है कि आपके ऑप्शन जो दे रखे हैं वो किसमें दे रखे हैं, अपने को मीटर में दे रखे हैं। ऑप्शंस अपने को मीटर में दे रखे हैं, इसका मतलब अपने को सारा मामला मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसको कन्वर्ट करता हूं, this is 180 kilometre per hour, तो मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा 5/18 से और ये हो जाएगा मेरे पास कितना, मीटर पर सेकंड। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, उसके अकॉर्डिंग 18 ये हो जाएगा मेरे पास कितना, 10, और बेसिकली आपके पास 50 मीटर पर सेकंड फाइनल स्पीड है। तो बेसिकली सिचुएशन ये हो गई है कि कुछ इनिशियल वेलोसिटी है स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, यानी कि u की वैल्यू 0, फाइनल वेलोसिटी आपके पास v हो गई है और वो कितना हो गया 50 मीटर पर सेकंड। और ये जो टाइम ड्यूरेशन दे रखा है वो अपने को कितना दे रखा है, 10 सेकंड का दे रखा है। और यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो अपने को क्या करना है, कैलकुलेट करना है। ठीक है, फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होता है, S बराबर हो जाएगा तुम्हारे पास कितना, u plus v upon two into कितना हो जाएगा t। S, u की वैल्यू 0, v की वैल्यू अपने पास हो गई 50 अपॉन अपने पास हो गया 2 इंटू t की वैल्यू कितना हो जाएगा 10। कैंसिल करते हैं, this is 25 times 25 into 10, ये बन जाएगा अपने पास कितना, this will be 250 metre. Answer will be 250 metre. 24th answer number रहेगा हमारा सेकंड। क्या बात समझ में आ रही है? एक सिंपल क्वेश्चन जिसको हम लोगों ने सॉल्व किया। आगे बढ़ते हैं 25th पर। 25th, a man is 45 meter behind the bus when bus starts from rest with acceleration 2.5 meter per second square. With what minimum velocity man should start running to catch the bus? ठीक है, एक व्यक्ति बस से 45 मीटर पीछे है, जब बस विरामावस्था से 2.5 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से त्वरित होती है तो बस को पकड़ने के लिए व्यक्ति को किस न्यूनतम वेग से भागना चाहिए, दौड़ना चाहिए। ठीक है, ओके। वैसे तो ये क्वेश्चन आप रिलेटिव मोशन से सिंपली सॉल्व कर सकते हो, पर ऐसे क्वेश्चंस के लिए आप एक रिजल्ट भी याद रख सकते हैं। हमारे पास आदमी, अभी इसका वेलोसिटी अपने को कैलकुलेट करना है, बस की इनिशियल वेलोसिटी आपको 0 दे रखी है और बस का एक्सेलरेशन दे रखा है अपने को कितना, 2.5। तो अगर अपन बात करें, ये बस है, ये हो गया मैन। अगर मैं बात करूं initial velocity of man with respect to bus, तो ये हो जाएगा u minus कितना हो जाएगा इसका 0। अगर मैं acceleration of man with respect to bus बात करूं तो acceleration of man इसका एक्सेलरेशन नहीं है, इसके लिए केवल अपने को यही बोला हुआ है कि किस स्पीड से भागना चाहिए, यानी कि ये यूनिफॉर्म स्पीड से इसको भगाना है अपने को, ठीक है। तो इसका एक्सेलरेशन जीरो माइनस बस का एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा आपके पास 2.5। और अगर अपन यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो इस आदमी को यहाँ पर अपने को लेके आना है, यानी कि बस के रेस्पेक्ट में इस आदमी को 45 मीटर तक आगे लेके आना है। Displacement of man with respect to bus अपने पास कितना है 45, 45। तो अगर अपन इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करते हैं s is equals to U T plus अपने पास कितना हो जाएगा one by two A T square, और उसके लिए अगर उसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो टाइम की रियल वैल्यूज के लिए, for real values of time इस इक्वेशन को अगर अपन सॉल्व करेंगे तो वेलोसिटी का एक जनरल एक्सप्रेशन आपको ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हमेशा याद रखने चाहिए कि टाइम अगर आदमी बस को पकड़ सकता है उसके लिए मिनिमम you जो होना चाहिए that should be equal to under root two A X या टू ए एस, जहां पर under root two under root two acceleration that is acceleration of bus that is 2.5 into displacement जो है, या अपने को डिस्प्लेसमेंट जो कित, कितना करवाना है अपने पास कितना है 45। तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, this will be 5 into forty five, fifteen into मैं इसको लिख सकता हूं 3, 5 इंटू 3, तो ये अंडर रूट बन जाएगा मेरे पास कितना, अंडर रूट ये बनेगा 225 या ये बन जाएगा मेरे पास 15। तो ऐसी सिचुएशंस में जब आपको मिनिमम वेलोसिटी पूछी हुई है, under root two A X is the minimum velocity, और वो आया कैसे है, इस इक्वेशन मोशन को आप रियल टाइम किया टाइम की रियल वैल्यूज के लिए सॉल्व करेंगे तो आप लोग के पास मिनिमम वैल्यू ऑफ you जो रहनी चाहिए कि जब आदमी बस को पकड़ सके उसके लिए न्यूनतम उसके पास या मिनिमम उसके पास स्पीड जो होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, ये होनी चाहिए। ये एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है जिसको अपन ने यहाँ पर यूज किया है, आप इस रिजल्ट को भी याद रख सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज इन वैल्यूज को आप यहाँ पर पुट करके टाइम की रियल वैल्यूज के लिए एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी जिसको सॉल्व करेंगे, जहां पर रूट्स अपने क्या होने चाहिए, रियल होने चाहिए। उस टाइम पर u की वैल्यू जो आएगी वो ये बनेगी। डन, बढ़ते हैं अपन आगे। इसका रिजल्ट जो रह जाएगा वो 15 मीटर पर सेकंड रहेगा, 25 का थर्ड। नेक्स्ट हम लोग को ये बोला हुआ है if velocity of a particle is v that is at plus bt square where a and b are constant then the distance travelled by it between 1 second to 2 second is. यदि एक कण का वेग v is equals to at plus bt square द्वारा दिया जाता है जहां a तथा b नियतांक है, तो इस कण के द्वारा एक सेकंड से दो सेकंड के मध्य तय की गई दूरी होगी। ठीक है, बात करते हैं। हम लोग को ये बोल रखा है v, और v आपका क्या है, टाइम डिपेंडेंट है। This is a t plus क्या हो जाएगा अपना bt square. इसको मैं बोल सकता हूं ये अपने पास क्या हो जाएगा dx upon dt, तो मैं इसको लिख सकता हूं dx will be equals to at plus क्या हो जाएगा bt square into कितना हो जाएगा dt। हम लोग को टाइम टाइम दिया हुआ है कि टाइम आपको कितने से एक सेकंड से लेके दो सेकंड के बीच में डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करना है। तो integrating this equation, integrating this equation में आपके पास dx का इंटीग्रेशन हो जाएगा, ठीक है। इधर से इंटीग्रेशन अपने पास कहां से कहां तक, टाइम की वैल्यूज कहां से कहां तक चल रही है, एक से लेके दो, ये चल जाएगा मेरे पास at इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो ये हो जाएगा dt plus ये कितना हो जाएगा मेरे पास दूसरा b t square d t. ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म नहीं है, ये नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन है, जिसके अकॉर्डिंग हम लोग यहां पर बात करेंगे तो आप इक्वेशन ऑफ मोशन इस जगह पर यूज नहीं कर सकते, आप लोगों को इंटीग्रेशन या डिफरेंशिएशन पैटर्न ही यूज करना पड़ेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं इधर, तो integration of displacement x, total displacement कितना होगा यहां पर अप्लाई करते हैं, ए कांस्टेंट है, इधर इंटीग्रेशन बनेगा अपने पास कितना, that is t square upon two, जिसमें लिमिट लगेगी एक से लेके दो, प्लस इधर बी कांस्टेंट है, ये कैपिटल बी चल रहा है अपने पास, this is capital B, और टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन टी क्यूब अपॉन कितना हो जाएगा थ्री, अपन कहां से कहां तक जा रहे हैं, एक से लेके दो तक। इधर x, this is a, और ये बनेगा मेरे पास two to the power two, two to the power two, four, four upon two, ये हो जाएगा टू माइनस यहां पर हो जाएगा वन बाई टू, तो two minus one by two plus ये हो जाएगा बी, इधर बन जाएगा आपके पास two to the power three eight, ये बन जाएगा एट अपॉन थ्री माइनस ये कितना बन जाएगा मेरे पास वन, वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना two minus one by two, four minus one, this will be three by two into A plus आठ माइनस एक, ये बन जाएगा सेवन बाई थ्री इंटू कितना हो जाएगा बी। सिंपल इंटीग्रेशन आप लोग को अच्छे से यूज करना आना चाहिए। हमारे पास रिजल्ट रहा है three by two A plus seven by three B, three by two A plus seven by three B, एक बढ़िया रिजल्ट हमारे पास। ट्वेंटी सिक्स का आंसर रहेगा आंसर नंबर थ्री। ठीक है, एक अच्छा क्वेश्चन है जिसको हम लोग, आप हमेशा ध्यान रखें। यहाँ पर अगर आपको चाहिए कि सर ये ऐसा क्यों किया है, तो आप एक्सेलरेशन देखें, एक्सेलरेशन इसका डिफरेंशिएशन करो तो ये कितना बन जाएगा हमारे पास ए प्लस कितना हो जाएगा टू बी टी। तो आप देखते हैं कि एक्सेलरेशन जो है वो टाइम डिपेंडेंट है, एक्सेलरेशन वेरिएबल है, तो आप यहाँ पर इक्वेशन ऑफ मोशन यूज नहीं कर सकते। डन, एक बढ़िया क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स का आंसर रहेगा हमारा थ्री। हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पर। Twenty seven, twenty seven, a particle moves along a straight line such that its displacement at time t is given by, displacement की इक्वेशन अपने पास ये चल रही है, the velocity when the acceleration is zero. एक कण सरल रेखा के अनुदिश इस प्रकार से गति कर रहा है कि उसका विस्थापन जो है उपरोक्त समीकरण द्वारा दिया जाता है। कण का त्वरण जब शून्य हो तब कण का वेग क्या होगा। ठीक है, कहने का मतलब अपने को क्या करना है, त्वरण को जीरो करना है पहले तो। तो यहां पर करते हैं इसका डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन करेंगे तो आएगी velocity, velocity that is three t square minus छह दूनी बारह, ये हो जाएगा ट्वेल्व टी माइनस ये हो जाएगा मेरे पास कितना थ्री। उसी से अगर मैं यहां पर वापस से एक्सेलरेशन की बात करूं तो इसका differentiation that will be sixty minus कितना हो जाएगा ये मेरे पास सिक्सटी माइनस ट्वेल्व, ये हो गया मेरे पास एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन को अपने को क्या करना है, जीरो करना है। तो एक्सेलरेशन को अपन कर देते हैं जीरो। एक्सेलरेशन जीरो यानी कि अपने पास सिक्सटी माइनस ट्वेल्व की वैल्यू कितनी हो जाएगी जीरो, यानी कि टी की वैल्यू हो जाएगी टू सेकेंड।
जब एक्सेलरेशन जीरो है तब आपको वेलोसिटी कैलकुलेट करना है, यानी कि एक्सेलरेशन हमारे पास जीरो हो चुका है t is equals to 2 second पर, तो t is equals to 2 second पर आपको वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है। Velocity at t is equals to अपने पास क्या हो जाएगा 2, वैल्यूज पुट करते हैं 3, t की वैल्यू आपके पास कितनी है 2 का क्या हो जाएगा square minus twelve into two minus का क्या हो जाएगा 3, ये हो जाएगा 4 इंटू थ्री ट्वेल्व माइनस ये हो जाएगा मेरे पास कितना 24 माइनस का 3, तो बन जाएगा ये मेरे पास माइनस बारह माइनस तीन माइनस का 15 मीटर पर सेकंड। वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, वैल्यू इसकी नेगेटिव हो सकती है और हमारे पास 27 का आंसर रह जाएगा, answer number 4 that is minus fifteen metre per second. बढ़िया, ठीक है, माइनस फिफ्टीन इसका आंसर रहेगा 27 क्वेश्चन का। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। अगला question, an object is moving in with uniform acceleration describes 40 meter in first 5 second and 65 meter in next 5 second. Its initial velocity will be. एक समान त्वरण से गतिशील एक वस्तु प्रथम 5 सेकंड में 40 मीटर तथा अगले 5 सेकंड में 65 मीटर की दूरी तय करती है, ठीक है, तो इसका प्रारंभिक वेग क्या होगा? पहले 5 सेकंड, हमारे पास पहले 5 सेकंड में t is equals to मैं 5 सेकंड बोल देता हूं, तो इस टाइम पर डिस्प्लेसमेंट तुम्हारा कितना हो चुका है, that is 40 metre. किसी को कोई तकलीफ इसमें नहीं? चलो अब आगे अपन देखते हैं कि अगले 5 सेकंड जो है उसमें इसने एक्स्ट्रा कितना चला है, 65 मीटर चला है। तो मैं अगर बोलूं कि टोटल 10 सेकंड में कितना चल गया है, यानी कि मैं अगर t is equals to 10 second बोल देता हूं तो उस टाइम पर इसका टोटल डिस्प्लेसमेंट 40 तो पहले वाला और 65 अब वाला, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट मेरे पास कितना हो जाएगा 10 सेकंड में total displacement that is 105 metre, 65 plus 40। Equation इनसे सिंपल हो जाएगी। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, अब मैं अप्लाई कर देता हूं कौन सा अपना डिस्प्लेसमेंट वाला इक्वेशन, s is equals to क्या होता है ut plus one by two A T square. पहले वाला टाइम पता है तो डिस्प्लेसमेंट इधर इक्वेशन बनाते हैं 40 that is equals to u की वैल्यू पता करनी है इनटू ये है अपने पास 5 प्लस वन बाई टू, एक्सेलरेशन अपने को नहीं पता है और टी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी 5 का स्क्वायर। कोई दिक्कत नहीं। उसी तरह से दूसरी इक्वेशन लिखता हूं तो दूसरा डिस्प्लेसमेंट कितना है that is 105 that is equals to u into time कितना अपने पास that is 10 plus one by two acceleration is acceleration और 5, 5 की जगह अब अपने पास सॉरी नेक्स्ट टाइम कितना है अपने पास 10, तो ये हो जाएगा 10 का स्क्वायर। क्या बात समझ आ रही? सिंपल मामला है। अरेंज करने का तरीका है, आप इसको और भी और भी तरीकों से सॉल्व कर सकते हैं, बट ये एक सिंपल अंडरस्टैंडिंग के लिए अपन ने इसको लिखा है। यहां पर अपने पास क्या हो जाएगा 5u plus ये बन जाएगा मेरे पास कितना 25 अपॉन टू ए, ठीक है, that is equal to कितना बन जाएगा ये सॉरी 40, और दूसरी इक्वेशन जो चल रही है वो कितनी चल रही है, टेन you plus इधर कितना बन जाएगा मेरे पास hundred upon two, hundred upon, इसको ऐसे लिख रहा हूं मैं, hundred upon two A that will be equal to ये बन जाएगा मेरे पास कितना, अ, वन जीरो फाइव। और इसको अगर अपन सिंपल कर देते हैं, मैं पांच का डिवाइड कर देता हूं, पांच का डिवाइड करूंगा तो ये इक्वेशन मेरे पास कितनी हो जाएगी, u plus five by two A that is equal to ये बन जाएगा मेरे पास कितना, एट। और यहां पर इसको अगर सिंपल करें तो टेन का डिवाइड करता हूं, तो टेन का डिवाइड करूंगा तो मेरे पास ये कितना हो जाएगा, u plus ये बन जाएगा मेरे पास टेन का divide fifty upon two, fifty upon two का मतलब ये बन जाएगा इधर fifty upon two A that is equal to ये कितना बन जाएगा, टेन को डिवाइड, सॉरी ओहो my mistake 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 mistake, ten का डिवाइड करेंगे ना तो ये हो जाएगा अपने पास कितना, ten upon two A that is equal to, इसको डिवाइड करेंगे टेन से तो ये बन जाएगा कितना अपने पास टेन पॉइंट फाइव। अब हो गया सेटअप, ठीक है। तो अब अपने को कैलकुलेट क्या करना है, एक्सेलरेशन या इनिशियल वेलोसिटी कैलकुलेट करनी। इनिशियल वेलोसिटी ये रही, तो मैं क्या करता हूं इसको दो से मल्टीप्लाई कर देता हूं। दो से मल्टीप्लाई करने पर ये हो जाएगा टू you, ये हो जाएगा ten, ten by two A, ten by two A, ठीक है, ये हो जाएगा सिक्सटीन। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, माइनस माइनस माइनस, और ये टेन बाई टू ए और टेन बाई टू ए दोनों कैंसिल, टू you में से यू जाएगा तो यहां पर बच जाएगा you sixteen, ये हो जाएगा अपने पास सिक्सटीन माइनस कितना हो जाएगा ten point five, sixteen minus ten point five, ये हो जाएगा अपने पास ग्यारह पांच, फाइव पॉइंट फाइव मीटर पर सेकंड। थोड़ा कैलकुलेशन का तो वैसे भी ध्यान अपने को रखना पड़ेगा, ठीक है। The result of this equation, और भी अपन अलग तरीकों से भी सॉल्व कर सकते हैं, कोई उसमें कोई अलग बात नहीं है, बट आप हमेशा ध्यान रखें आपको इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करने की बहुत अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर रह जाएगा 5.5 मीटर पर सेकंड, जो बनेगा अपने पास कितना, three, option number three will be the correct answer, ठीक है। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, twenty nine, twenty nine, 29 ये बोल रहा है two cars P and Q starts from a point at the same time along a straight line and their positions are given by XP that is AT plus BT square and the position of other car is given by XQ that is FT minus T square. At what time do the cars have same velocity? ठीक है, दो कारें P तथा Q एक बिंदु से एक समान समय पर एक सरल रेखा के अनुदिश गति प्रारंभ करती हैं। इनकी स्थितियां, एक कार की स्थिति ये तथा दूसरी कार की स्थिति ये है। किसी समय पर कारों का, किस समय पर कारों का वेग समान होगा, ठीक है, वह समय बताना है जब कारों का वेग क्या हो जाए, समान हो जाए। तो वेग के लिए, या अगर अपन वेलोसिटी की बात करें तो वेलोसिटी इधर इसका डिफरेंशिएशन कर लेता है, वीपी की बात करते हैं तो वीपी क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, इसका डिफरेंशिएशन ए प्लस कितना हो जाएगा तुम्हारा टू बी टी। अगर मैं वी क्यू की बात करता हूं तो ये मेरे पास कितना हो जाएगा, इधर इसका डिफरेंशिएशन एफ माइनस कितना हो जाएगा ये टू टी।
अपने को वेलोसिटी सेम करनी है तो वेलोसिटी को अपन सेम कर देते हैं और सेम करने के अकॉर्डिंग हमारे पास जो रिजल्ट बन जाएगा that result, चलो चलते हैं, वीपी बराबर क्या कर लेते हैं वीक्यू, इधर से सॉल्व करेंगे। वीपी कितना चल रहा है A plus two B T that is equal to V Q F minus two T. ठीक है, इसको उधर ले जाता हूं, इसको इधर लेके आ जाता हूं, टू बी टी प्लस अपने पास कितना हो जाएगा two T that is equal to F minus क्या हो जाएगा ए, एफ माइनस ए। और यहां से मैं टी अगर कॉमन ले लेता हूं, टी और टू कॉमन ले लेता हूं, तो two T that will be equal to B plus कितना हो जाएगा one that is equal to F minus A. तो यहां से टी की अगर वैल्यू देखें तो that will be F minus A upon two into B plus one. एक बढ़िया क्वेश्चन, अच्छा आंसर आ रहा है हमारे पास, ये है F minus A upon two into B plus one, F minus A upon two into B plus B plus one या वन प्लस बी, ये रिजल्ट बन रहा है। और ये तो ए माइनस एफ है, प्लस है, प्लस है। ओके, ऑप्शन नंबर वन, 29 का अपना रिजल्ट रहेगा ऑप्शन नंबर वन। एक बढ़िया क्वेश्चन 29, आंसर नंबर वन। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। Question number 30, a ball is thrown up under gravity, find the velocity after 1 second at height of 10 metre. Okay, एक बढ़िया क्वेश्चन हमारे सामने है। एक गेंद गुरुत्व जी बराबर अपने को ये दे रखा है कि अधीन ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी जाती है, एक सेकंड पश्चात 10 मीटर की ऊंचाई पर इसका वेग होगा। ठीक है, तो इसके लिए डायग्राम बनाते हैं। अपन ने गेंद को ऊपर फेंका है, कुछ अपने पास इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, यू है। यहां से अपन ऊपर लेके जा रहे हैं तो इस जगह पर अपने पास कुछ फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, v, और आफ्टर वन सेकेंड यानी कि अपने को क्वेश्चन में v की वैल्यू क्या करनी है, पता करनी है। जबकि सिचुएशंस क्या क्या दे रखी है, सिचुएशंस ये है कि इस जगह पर अपने पास टाइम जो है वो कितना है, एक सेकंड है, और ये जो डिस्टेंस है वो कितनी है अपने पास, 10 मीटर। देखो time distance, initial velocity, final velocity दिख रही है अपने को, तो अपने पास एक चीज तो ये है कि अपन सीधा सीधा जाएंगे किस पर, अपना जो इक्वेशन है that is s is equals to u plus v upon two into कितना होता है t। वैल्यूज पुट करते हैं, डिस्प्लेसमेंट कितना है 10, u भी नहीं पता v भी नहीं पता, अपॉन अपना हो गया 2 इंटू टाइम की वैल्यू कितनी बोल दी है इधर, दैट इज 1 सेकेंड। तो यहां से अगर अपन देखें तो u प्लस we की वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारे पास 20। ये तो हो गई इक्वेशन नंबर 1। ठीक है, अब आगे अगली सिचुएशन में अगर अपन बात करते हैं तो अपने को ये पता है कि यहां पर u वेलोसिटी है, acceleration due to gravity g जो रहेगा दैट विल बी डाउनवर्ड, और यहां पर फाइनल वेलोसिटी कितनी है, v है। तो मैं यहां पर इक्वेशन यूज कर सकता हूं v is equals to u minus कितना हो जाएगा gt। V की वैल्यू पता करनी है, u की वैल्यू भी पता नहीं है, माइनस g की वैल्यू अपने पास कितनी है 10, और टाइम की वैल्यू कितनी है अपने पास 1। इसको उधर इसको उधर, तो u माइनस we की वैल्यू कितनी आ गई तुम्हारे पास 10।
ये हो गई इक्वेशन नंबर 2। तो हमारे पास एक इक्वेशन है u plus v that is equal to 20 और एक है u minus v that is equal to 10। दोनों अगर कैलकुलेट करना है तो u की वैल्यू तो आपके पास कितनी आ जाएगी 30, 2, 15, और उसके अकॉर्डिंग v की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी 5 मीटर पर सेकेंड। तो v will be equal to 5 metre per second, 5 metre per second. Question number 30, 30 का 2, 5 मीटर पर सेकेंड। एक बढ़िया क्वेश्चन है जिसमें आप लोग सब हमेशा ध्यान रखें, आप लोग को अगर इक्वेशंस में u, v और s और t दिख गए हैं तो आप ये एक कन्वीनियंट इक्वेशन है जिससे आप इस रिलेशंस को कैलकुलेट कर सकते हैं। बढ़ते हैं हम लोग आगे क्वेश्चन नंबर 31 की ओर। तो क्वेश्चन नंबर 31 हम लोग को बोल रहा है the speed of a boat is 5 kilometre per hour, ठीक है, in still water. It crosses the river of width 1 kilometer along the shortest possible path in 15 minutes. Okay, and the velocity of river water will be, ठीक है, तो shortest possible path के लिए हम लोग को ये पता है, let us consider this is the situation. ये अपने पास रिवर है जिसकी विड्थ कितनी बोल दी है, 1 किलोमीटर बोल दी है, ठीक है। शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ, ये वाली सिचुएशन, शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ का मतलब इधर क्रॉसिंग होनी चाहिए, कहने का मतलब रिवर में जो आपको जंप करना है that will be at some angle theta and this will be V M R. River आपको इधर पुश करेगी that is we are, और उसके अकॉर्डिंग आपकी रिजल्टेंट वेलोसिटी इधर की तरफ बनेगी that will be V M. और आप अर्थ के रेस्पेक्ट में इस वेलोसिटी वी एम वेलोसिटी से आप रिवर को क्रॉस करेंगे। जो आप लोग को बोल रखा है कि कितने टाइम में क्रॉस किया जा रहा है, मिनट्स में, आंसर अपने पास आवर्स में आ रहा है, तो इस 15 मिनट को मैं क्या लिख सकता हूं, this will be one by four R, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर देखूं वीएम की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, 1 किलोमीटर की अपने पास रिवर की विड्थ है और वीएम से अगर अपन रिवर क्रॉस कर रहे हैं तो we can see that T will be equals to W width upon क्या हो जाएगा वीएम, अर्थ के रेस्पेक्ट में वीएम से रिवर क्रॉस होगी। VM is basically speed of swimmer with respect to earth. इसकी वैल्यू अपने को कितनी दे रखी है, this is one by four, width अपने पास कितना है ये, और ये हो गया वीएम। तो यहां से वीएम अगर मैं देखूं तो ये कितना हो जाएगा 4 किलोमीटर कितना हो जाएगा per hour. This is the speed of the swimmer और speed of man with respect to earth. VMR की बात करें तो this value is the swimming speed, और स्विमिंग स्पीड आपको कितनी दे रखी है 5 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, तो यहां पर अगर अपन देखें तो इन दोनों का वेक्टर सम ये है और ये अपने पास एक ट्रायंगल बन रहा है जिसमें अगर अपन देखें तो ये एंगल है, ये अपने पास परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये अपने पास बेस हो जाएगा और ये हाइपोटेन्यूज बन रहा है। तो we can see that V M R का square that is equals to V R square plus क्या हो जाएगा ये वी एम स्क्वायर। ठीक है, वी आर की वैल्यू पता करनी है, इसकी वैल्यू कितनी है, this is 5 square that is equals to V R square की वैल्यू पता करनी है और वी एम जो है that is 4 square. तो यहां से अगर अपन देखेंगे तो वी आर स्क्वायर की वैल्यू 25 माइनस 16 ये आ जाएगा 9, सॉरी 9, और वी आर की वैल्यू कितनी बन जाएगी ये 3 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, सिंपल तरीका है। तो यहाँ पर हमारे पास we are, वैसे भी हम लोग यहाँ पर ये देख सकते हैं कि अगर आप चाहें तो ये एंगल भी कैलकुलेट कर सकते हैं, जिसमें आपको इसकी वैल्यू पता है और इसकी वैल्यू पता है, तो this angle can also be calculated. ठीक है, तो we are की वैल्यू अपने पास कितनी हो जाएगी, 3 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, हमारे पास 31, 31 का आंसर बन जाएगा क्वेश्चन नंबर, सॉरी आंसर नंबर बन जाएगा ऑप्शन नंबर 2, 3 किलोमीटर पर आवर। एक बढ़िया और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। चलते हैं अपन आगे क्वेश्चन नंबर 32 पर। A plane moves horizontally, horizontally with the speed of 500 meter per second and a bomb is released from it. ठीक है, okay. It strikes the ground in 10 second. Angle at which it strikes the ground will be. हमारे पास ये बोला हुआ है कि एक वायुयान 500 मीटर प्रति सेकंड की चाल से क्षितिज दिशा में गति करता है और इससे एक बम गिराया जाता है। ठीक है, जो पृथ्वी पर 10 सेकंड में टकराता है, बम के पृथ्वी पर टकराने का कोण होगा। ठीक है, अपन बना देते हैं एक वायुयान। ये रहा अपने पास एक bomber plane and it is moving with what? It is moving with 500 meter, 500 meter per second. यहां से एक बॉम्ब को ड्रॉप किया गया है, तो इस बॉम्ब की इनिशियल वेलोसिटी जो रहेगी that will be same as the plane. यानी कि इस बॉम्ब के लिए बात करें तो बॉम्ब का इनिशियल एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 500 मीटर पर सेकेंड। अब इस पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन रहेगा जी, और उसकी वजह से ये बॉम्ब इस तरह से यहां पर आके किसी एंगल पर स्ट्राइक करेगा। किस एंगल पर स्ट्राइक करेगा उसके लिए यहां पर अपन देखें, यहां पर फाइनल वेलोसिटी vx और यहां पर फाइनल वेलोसिटी क्या रहे vy downward direction में। तो x direction में अगर सॉल्व करता हूं तो vx that will be equals to ux plus क्या हो जाएगा ax into क्या हो जाएगा t। जहां पर ax की बात करते हैं तो ax x direction में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, तो एक्सेलरेशन जीरो होने की वजह से final velocity in x direction that will be same as x direction velocity और x direction initial velocity, ये कितना बन जाएगा मेरे पास 500 मीटर पर सेकेंड। उसी तरह से मैं v y, y direction में सॉल्व कर सकते हैं, v y will be equals to क्या हो जाएगा u y plus कितना हो जाएगा a y into t। U y यहां से जब अपन ने प्रोजेक्ट किया है इसकी सारी वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है, वर्टिकल डायरेक्शन में इसकी कोई वेलोसिटी नहीं है, तो u y की वैल्यू कितनी हो जाएगी जीरो। वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन में g और g की वैल्यू अपने पास कितनी है that is 10, तो ये अपने पास कितना हो गया ay की वैल्यू 10 और टाइम अपने को दे रखा है कितना 10 सेकेंड, तो ये हो गया 10 सेकेंड। तो vy की वैल्यू जो हो जाएगी इस जगह पर vy की वैल्यू कितनी हो जाएगी अपने पास 100। ठीक है, तो ये हो गया आपके पास कितना 500, ये हो गया अपने पास कितना 100, और यहां से अगर अपन देखें तो angle of strike, angle of strike जो होता है tan theta that is equals to V Y upon क्या हो जाएगा हमारे पास we x. V Y की वैल्यू, वी वाई की वैल्यू अपने पास कितना है 100 और we x की वैल्यू कितनी है अपने पास 500। तो tan theta की वैल्यू अपने पास 1/5 बन रही है और थीटा की वैल्यू बन जाएगी अपना tan inverse, this will be 1/5, tan inverse 1/5। ठीक है, 32 का आंसर रहेगा tan inverse 1/5, tan inverse 1/5, option number 1।
Tan inverse 1 upon 5। Okay, 32 का आंसर रहेगा आंसर नंबर 1। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 33, 33, if r is the maximum horizontal range of projectile then the maximum height attained by the particle during this motion will be. Okay, good. सबसे पहले तो एक तो होती है हॉरिजॉन्टल रेंज, पर उसके आगे लग गया है मैक्सिमम। मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज जो होती है वो थीटा बराबर होता है 45 डिग्री पर। Concept of projectile, the maximum horizontal range will be at angle 45 degree. Horizontal range R जो होता है, that horizontal range R is u square sine अपने पास हो जाएगा 2 थीटा अपॉन क्या हो जाएगा जी। बट इसने इसमें भी मैक्सिमम बोल दिया है तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू रहेगी जब साइन 2 थीटा की वैल्यू 1 हो जाए, यानी कि थीटा की वैल्यू कितनी हो जाए 45 डिग्री हो जाए। ठीक है, बात आ रही है समझ में? तो उसके अकॉर्डिंग अगर अपन बात करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग अपना एंगल ऑफ प्रोजेक्शन क्या हो चुका है, 45 डिग्री हो चुका है। अब आगे हम आर और एच में रिलेशन जानते हैं, r tan theta that will be equals to कितना होता है अपने पास 4h, r tan theta की वैल्यू tan 45, tan 45 की वैल्यू हो जाएगी 1 और ये हो जाएगा अपने पास 4 इंटू एच। अपने को आर की वैल्यू गिवन है और अपने को क्या करना है, मैक्सिमम हाइट कैलकुलेट करना है। तो maximum height will be equals to r upon 4, r upon 4, option number 4, option number 4, question number 33। एक सिंपल क्वेश्चन, कुछ चीजें ध्यान रखने की है जो जिस तरह से मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज कहां पर रहेगी, that will be at 45 degree angle. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 34 पर। 34, the maximum height to which a man can throw a stone is h. ठीक है, the maximum distance to which he can throw the stone will be. ठीक है, ये दो अलग-अलग कंडीशंस हैं जिसमें आप पहले बोला जा रहा है कि एक आदमी मैक्सिमम हाइट जिस तक ऑब्जेक्ट को फेंक सकता है वो कितनी है अपने पास एच है, ये रहा अपने पास एच, फेंकेंगे अपन यू से, तो यहां पर अगर अपन इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करते हैं तो हमारे पास एच की वैल्यू जो आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, h will be equal to u square upon क्या रहेगा 2g। कैसे किया, इस जगह पर फाइनल वेलोसिटी क्या रहेगी 0, अप्लाई कर दिया v square is equal to u square plus क्या हो जाएगा 2as, final velocity 0, initial velocity u square, acceleration to gravity downward minus 2g कितना हो जाएगा एच। तो एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारे पास u square upon 2g। ये तो होगा ऊपर फेंकना, जबकि आप मैक्सिमम हाइट कब तक कहां तक फेंक सकते हैं, जब आप वर्टिकली सीधा ऊपर प्रोजेक्ट करेंगे then the maximum height attained will be equals to u square upon अपना कितना हो जाएगा 2g। अब इसने पूछा है कि वो कितनी मैक्सिमम डिस्टेंस तक फेंक सकता है, तो मैक्सिमम डिस्टेंस तक फेंकने के लिए प्रोजेक्टाइल को आपको या इस ऑब्जेक्ट को अपने को इधर फेंकना पड़ेगा हॉरिजॉन्टल साइड में। और मैक्सिमम कब फेंक सकते हैं, जब आपका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कितना हो, 45 डिग्री हो। ठीक है, उसकी वजह से ऑब्जेक्ट यहां पर आके गिरेगा and that will be the maximum हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस आर मैक्स, जिसको अभी अपन ने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। आर मैक्स, आर मैक्स की बात करते हैं तो एंगल हो जाएगा 45 degree and this will be u square sine अपना हो जाएगा वन टू थीटा, जिसमें थीटा की वैल्यू 45 पुट करेंगे तो ये हो जाएगा साइन 90 अपॉन कितना रहेगा जी। तो आर मैक्स जो होता है वो अपने पास कितना हो जाएगा u square upon g. U square upon two g की वैल्यू कितनी आ रही है, एच आ रही है, तो यहाँ से अपन देख सकते हैं कि यू स्क्वायर अपॉन जी की वैल्यू कितनी होगी, टू एच हो जाएगी। यू स्क्वायर अपॉन जी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू एच। तो मैक्सिमम हाइट अगर एच है, जहाँ तक एक आदमी एक बॉल को फेंक सकता है, तो maximum distance horizontally same speed से अगर फेंकी जाए तो 45 डिग्री पर उसका रेंज मैक्सिमम रहेगा, और हॉरिजॉन्टली वो कितनी डिस्टेंस तक फेंक सकता है maximum, that is up to two H. तो टू एच हॉरिजॉन्टल रेंज तक हमारा प्रोजेक्टाइल जाएगा। ये दो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 और 34, दोनों अलग-अलग कंडीशंस में चलने वाली बातें हैं। एक में आप एक ही प्रोजेक्टाइल के लिए बात कर रहे हैं, एक में आप एक को मैक्सिमम हाइट कितना फेंक सकते हैं, उसी को फिर कितना मैक्सिमम हॉरिजॉन्टली फेंक सकते हैं। ये दो अलग-अलग बातें हैं, ठीक है। इंटरेस्टिंग, दोनों मुद्दे इंटरेस्टिंग, आप लोग हमेशा इसका ध्यान रखें। क्वेश्चन चलते हैं अपन 35 पर। Question number 35, A particle is projected from ground at an angle theta from horizontal, ठीक है, and with the initial speed of u, the time after which velocity vector of projectile is perpendicular to the initial velocity vector. Okay, एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। एक कण को क्षितिज से थीटा कोण पर अपन u प्रारंभिक वेग से प्रक्षेपित करते हैं, जबकि वह, वह समय क्या होगा जब कण का वेग सदिश प्रारंभिक वेग सदिश के क्या हो जाएगा, लंबवत हो जाएगा। वो समय अपने को ज्ञात करना है, ठीक है। देखते हैं, डायग्राम बनाते हैं। ये हमारे पास है u और इस u की डायरेक्शन ये है, ठीक है। और अगर अपन u को वेक्टर फॉर्म में अगर एक्सप्रेस करना चाहते हैं तो u vector क्या हो जाएगा, इसका x component, यहां से थीटा से अपन ने इसको प्रोजेक्ट किया है तो इसका x component u cos theta क्या हो जाएगा, ये i cap plus क्या हो जाएगा u sin theta into क्या हो जाएगा ये j cap. U को एक्सप्रेस करने में मुझे नहीं लगता किसी को कोई दिक्कत होनी चाहिए, ठीक है। हमारे पास x direction में कुछ velocity u cos theta, y direction में u sin theta, और दोनों से अगर अपन बात करते हैं तो यहाँ पर वेक्टर फॉर्म में अपन इस तरह से एक्सप्रेस कर सकते हैं। आगे अब ये प्रोजेक्टाइल यूँ जाएगा और किसी टाइम पर इसकी कुछ वेलोसिटी v vector इधर की तरफ होगा, जो इस इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर के क्या रहेगा, कहीं परपेंडिकुलर बन जाएगा। ये वाला टाइम आपको क्या करना है, कैलकुलेट करना है। क्या बात समझ में आ रही है? तो उसके लिए देखो सॉल्व करने के तो बहुत सारे तरीके हैं, बट हम लोग एकदम सिस्टमेटिक पैटर्न पर चलेंगे। हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर वेक्टर फॉर्म में अगर अपन बात करें तो एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी हमेशा क्या रहेगी, कांस्टेंट बनी रहेगी, और वाई डायरेक्शन की वेलोसिटी एक यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन रहेगी। तो अगर अपन v vector के बारे में बात करते हैं तो v vector x direction में कितना रहेगा, u cos theta I cap plus ये हो जाएगा मेरे पास u sine theta minus g t j cap. ये प्रोजेक्टाइल में या प्रोजेक्टाइल की वेलोसिटी का किसी टाइम पर जनरल एक्सप्रेशन है, जिसमें एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी जो रहेगी वो एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी कांस्टेंट, इधर ये कितना है u cos theta, तो ये u cos theta हमेशा u cos theta बना रहेगा, बट y direction की वेलोसिटी जो रहेगी वो धीरे धीरे कम पड़ती जाएगी। इस जगह पर y direction की वेलोसिटी vy की वैल्यू जीरो हो जाएगी और वापस ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में इंक्रीज होती जाएगी, यानी कि ये uniform accelerated motion y direction में रहेगा और ओरिजिनल डायरेक्शन में जो रहेगा वो आपके पास वेलोसिटी क्या रहेगी, यूनिफॉर्म या कांस्टेंट रहेगी। ठीक है, अब हम वेक्टर का एक रूल जानते हैं कि अगर दो वेक्टर एक दूसरे के क्या है, परपेंडिकुलर है, if two vectors are perpendicular to each other then their dot product will be zero. ठीक है, तो यहाँ पर अगर अपन बात करते हैं तो ये दोनों वेक्टर अपने को परपेंडिकुलर करने हैं, यानी कि इनका डॉट प्रोडक्ट अपन क्या कर देते हैं, जीरो कर देते हैं। डॉट प्रोडक्ट, इनका dot product u cos theta का u cos theta से डॉट प्रोडक्ट यहाँ पर अगर अपन सॉल्व करें, आई वाले का आई वाले से मल्टीप्लीकेशन, ये हो जाएगा u square cos square theta plus इसका इस टर्म से मल्टीप्लीकेशन, तो ये बनेगा अपने पास कितना, पहली टर्म बनेगी u square sine square theta minus इसका इससे मल्टीप्लीकेशन, ये बन जाएगा u sine theta into क्या हो जाएगा अपना g t, that will be equal to zero. U square यहां से कॉमन ले लेता हूं, sine square theta plus cos square theta one, तो ये बन जाएगा u square minus ये चल जाएगा u sine theta into g t, that will be equal to zero. इसको मैं इधर लेके आता हूं, इसको इधर लेके आएंगे तो हमारे पास इक्वेशन जो बननी है ये बनेगी u sine theta into g t that is equal to u square, एक u से एक u cancel, और अगर आप टाइम की वैल्यू कैलकुलेट करना चाहते हैं तो time will be equal to u upon कितना हो जाएगा, g into कितना हो जाएगा, u upon g into कितना हो जाएगा, साइन थीटा। एक बेहतरीन प्रश्न जिसका रिजल्ट रहेगा u upon g sine theta, u upon g sine theta, option number two. 35 का रिजल्ट रहेगा t, the time when velocity vector of the projectile is perpendicular to the initial velocity of the projection. ठीक है, वह समय जब कण का वेग सदिश जो है वो प्रारंभिक वेग सदिश के क्या हो जाएगा, लंबवत हो जाएगा, u upon g sin theta. 35 done, okay, अच्छा क्वेश्चन है, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। Now we are moving to the section B, हम बी सेक्शन पर चल रहे हैं और अब अपने पास 15 क्वेश्चन है और 15 क्वेश्चन में से आप लोग को 10 क्वेश्चन अटेंड करने होते हैं। ठीक है, दिखने में ये सिंपल लगता है बट 15 में से 10 को सेलेक्ट करना एक इंपॉर्टेंट टास्क रहता है, तो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेसी यहाँ पर क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 क्या बोल रहा है, the dimension of 1 upon mu zero epsilon zero will be, जहां पर हमारे पास म्यू जीरो क्या है, that is permeability of free space and epsilon zero that is permittivity of free space. 1 upon mu zero epsilon zero की विमा होगी, जहां पर म्यू जीरो निर्वात की चुंबकनशीलता है और एप्सिलॉन जीरो निर्वात की वैद्युतशीलता है। ठीक है, इसके लिए आप लोग को कुछ चीजें ध्यान रखनी पड़ेगी, जैसे speed of light. Speed of light जो होती है वो गिवन होती है इस तरह से, that is under root mu zero epsilon zero. तो मैं स्क्वायर करता हूं तो हमारे पास 1 अपॉन म्यू जीरो एप्सिलॉन जीरो जो हो जाएगा that will be equal to C square, और ये स्पीड है, स्पीड, स्पीड देते हैं अपन कितना, L one T minus one, उसका अपना हो जाएगा स्क्वायर, जो ये बन जाएगा L two T minus two, L two T minus two, L two T minus two, option number 4। एक सिंपल क्वेश्चन, और ये आपको याद रख, याद भी रखना चाहिए क्योंकि आप हर जगह पर म्यू जीरो एप्सिलॉन जीरो की डायमेंशन ऐसे कैलकुलेट नहीं करेंगे। द स्पीड ऑफ लाइट ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला भी है, तो हमारे पास ये रहेगा L two T minus two, thirty six का आंसर नंबर हो जाएगा अपना कितना, 4। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। The unit of impulse per unit area is same as, okay, आवेग प्रति इकाई क्षेत्रफल का मात्रक निम्न में से किसके समान होगा? ठीक है, तो पहले तो इसको डिजाइन करते हैं। ये बोल जो रखा है आपके पास क्वांटिटी क्या दे रखी है, that is impulse per unit area. Impulse per unit area को अपन बोल सकते हैं, इंपल्स होता है हमारे पास F into delta T upon area कितना हो जाएगा आपके पास मीटर स्क्वायर। ठीक है, एफ ये बन जाएगा मेरे पास कुछ, इसको अगर अपन देखें तो सबसे सिंपल तरीके से अगर अपन इसको सॉल्व करें तो ये हो जाएगा हमारे पास M one L one T minus two into ये हो जाएगा मेरे पास कितना टी अपॉन क्या हो जाएगा मेरे पास ये एल टू। तो यहाँ पर आपके पास जो क्वांटिटी दे रखी है उसकी डायमेंशन क्या बन रही है, दैट इज एम वन ये जाएगा मेरे पास एल माइनस वन और ये हो जाएगा मेरे पास कितना टी माइनस वन, ये ऊपर minus one T minus one, M one L L minus one T minus one. Dimension की पता चल गई। वैसे तो आपको अगर थोड़ी डायमेंशन पता है तो ये सिंपल बन ही रहा है, बट इसके लिए मैं आपको थोड़ा सा और आइडिया दे देता हूं। ये अपने पास हम लोग जानते हैं एफ is equals to क्या होता है हमारे पास, एफ अगर अपन विस्कोसिटी के अकॉर्डिंग चलते हैं तो वो होता है सिक्स पाई नीटा आर वी। ठीक है, और यहां से नीटा की डायमेंशन की बात करेंगे तो ये हो जाएगा एफ अपॉन क्या हो जाएगा आपके पास आर इंटू वी. ठीक है, तो अपन यहां पर और देखें तो हमारे पास ये कितना हो जाएगा, इधर एफ, एफ की वैल्यू एफ ये बन जाएगा M one L one T minus two upon R की वैल्यू एल वन, और ये कितना हो जाएगा अपने पास L one T minus one. तो वापस से अपने पास क्या बन रहा है, इसको ऊपर भेज देते हैं तो एम वन ये हो जाएगा एल माइनस वन, ये ऊपर जाएगा तो प्लस टी माइनस वन। तो डायमेंशन हमारे पास मैच कर रही है, तो कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी के अकॉर्डिंग अपन यहाँ पर रिजल्ट दे सकते हैं कि इंपल्स आवेग प्रति इकाई क्षेत्रफल और impulse per unit area will be equivalent to coefficient of viscosity, श्यानता गुणा।
ठीक है, 7, that will be equals to answer 37 का आंसर जो रह जाएगा वो कितना रह जाएगा हमारे पास, 1 रह जाएगा। मैं दूसरों पर इसलिए नहीं गया क्योंकि सरफेस टेंशन जो होती है वो एफ अपॉन एल रहता है, तो ये अपने पास आवेग एफ अपॉन एल, यहां पर F upon M square type का मामला चल रहा है, तो पृष्ठ तनाव नहीं बनेगा। अगर अपन प्रत्यास्थता गुणांक की बात करते हैं तो इसका जो यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, पर यहां पर टाइम नहीं आ रहा है, तो हम सारी चीजें चेक कर सकते हैं। बेसिकली आपको दोनों तरीकों से यूनिट के अकॉर्डिंग भी सॉल्व करना आना चाहिए, डायमेंशंस के अकॉर्डिंग भी सॉल्व करना आना चाहिए। आप यहां से भी और थोड़ा सिंपल भी बना सकते हैं इसको। ये अपने पास फोर्स है, इसको मास इन मास इंटू एक्सेलरेशन लिख के आप लोग इसको भी सॉल्व कर सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। सिंपल तरीके से हमारे पास कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी इसका रिजल्ट रहेगा। एक बढ़िया क्वेश्चन जिसको आप अपने भी तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैंने एक तरीका आपको बताया डायमेंशंस के अकॉर्डिंग, आप यूनिट्स के अकॉर्डिंग भी यहां पर चल सकते हैं। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 38 पर। 38, a screw gauge gives following readings when used to measure diameter of wire. ठीक है, एक वायर का डायमीटर अपन स्क्रू गेज से मेजर कर रहे हैं, जिसमें हमारे पास मेन स्केल रीडिंग जो आ रही है वो कितनी आ रही है, 0 एम एम आ रही है। सर्कुलर स्केल रीडिंग जो आ रही है वो कितनी आ रही है, 52 डिवीजन आ रहे हैं। और ये बोला हुआ है कि हमारे पास मेन स्केल पर जो 1 एम एम है वो सर्कुलर स्केल के 100 डिवीजन के इक्विवेलेंट है। तो आपको ये बताना है कि what will be the diameter of wire. ठीक है, तो हम लोग पहले तो देख लेते हैं, यहां पर अपने पास लीस्ट काउंट बोले तो लीस्ट काउंट क्या होता है, 1 मेन स्केल डिवीजन अपॉन क्या हो जाएगा, circular scale division, number of circular scale division. 1 main scale division कितना अपने पास, 1 mm अपॉन सर्कुलर स्केल डिवीजन कितने अपने पास, 100। तो बेसिकली हमारे पास सिचुएशन बन चुकी है, ये बन जाएगा अपने पास 0 पॉइंट, ये बन जाएगा 0 1 mm डन। ये अपना हो गया लीस्ट काउंट। अगर अपन अब रीडिंग की बात करें तो रीडिंग या डायमीटर जो होता है वो होता है हमारे पास, फॉर्मूला क्या होता है, main scale reading plus least count into क्या हो जाएगा, सर्कुलर स्केल रीडिंग। ठीक है, least count into circular scale reading. अभी अगर अपन देखें तो मेन स्केल रीडिंग कितनी आ रही है, मेन स्केल रीडिंग अपने पास कितनी है, that is 0। MM में ही चला रहा हूं मैं इसको अभी, 52 डिवीजन, तो सर्कुलर स्केल रीडिंग कितनी है, 52 डिवीजन है, और लीस्ट काउंट अपन ने कैलकुलेट कर लिया है कितना, 0.01, और आंसर आपका आएगा किसमें, एमएम में। थोड़ा सा सावधानी से इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो हमारे पास डायमीटर जो बन रहा है, डायमीटर बन रहा है कितना, इनको 0.52 mm ये अपना डायमीटर बन रहा है, ठीक है, और ये एमएम में बन रहा है। अब अपन देखेंगे आंसर, तो आंसर आपको एमएम में नहीं दे रखे हैं, आपको सेंटीमीटर्स में दे रखे हैं। तो अपन जानते हैं कि हमारे पास क्या रहेगा, एक सेंटीमीटर is equal to क्या रहेगा, टेन एमएम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूं this will be d that is equal to zero point zero five two कितना हो जाएगा सेंटीमीटर। क्या बात समझ में आ रही है? आप ये ध्यान रखें, अपन ने शुरू से लास्ट तक पूरा एमएम में सॉल्व किया है, पर रिजल्ट के अकॉर्डिंग अपन यहाँ पर बात कर रहे हैं तो रिजल्ट में आपको सेंटीमीटर में रिजल्ट दे रखा है, तो अपने को उसको सेंटीमीटर में अपन ने उसको कन्वर्ट किया है और ये बन जाएगा zero point zero five two centimetre. देखिए अगर आप चाहें तो हम लोग देख सकते हैं that one M M will be equal to ten raise to power minus one centimetre, या एक सेंटीमीटर बराबर क्या हो जाएगा, दस एम एम हो जाएगा, ठीक है। तो रिजल्ट अपना बन जाएगा डायमीटर के लिए that is zero point zero five two, that is thirty eight, thirty eight का आंसर नंबर रहेगा टू। एक बढ़िया क्वेश्चन इसमें थोड़ा सा आप लोग को क्या रखनी पड़ेगी, सावधानी रखनी पड़ेगी, ठीक है। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, थर्टी नाइन पर। थर्टी नाइन, थर्टी नाइन बोल रहा है कि if the displacement of particle varies with time as this then particle, यदि एक कण का विस्थापन समय के साथ समीकरण अंडर रूट एक्स बराबर टी प्लस थ्री के अनुसार परिवर्तित होता है तो कण के, और ऑप्शंस में वेग के बारे में आप लोग को पूछा हुआ है, यानी कि ऑप्शंस में हम लोग को बोल रखा है कि वेलोसिटी के बारे में आप लोग के क्या थॉट्स है वो अपने को बताने हैं। तो वेलोसिटी अपने को डिफरेंशिएशन करना है और देखने में तो लग रहा है कि ये अंडर रूट वाला मामला है तो डिफरेंशिएशन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। आप कभी भी ध्यान रखें, आप जब तक चीजों को सिंपल बना सके सिंपल बनाएं। देखें क्या कर रहे हैं अपन। इस एक्स को मैं लिख सकता हूं सीधा सीधा, यहां से इधर शिफ्ट कर देता हूं तो ये कितना हो जाएगा, टी प्लस थ्री का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। एक्स सॉल्व करें, this is T square plus ये है अपने पास कितना, तीन, तीन है तो इसका कितना हो जाएगा नाइन प्लस कितना हो जाएगा सिक्सटी। ये आपके डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन हो गई। उसके अकॉर्डिंग वेलोसिटी की अगर मैं बात करता हूं तो इसका डिफरेंशिएशन कर देते हैं, वेलोसिटी that is ये बन जाएगा टू टी प्लस नाइन का जीरो और ये कितना हो जाएगा सिक्स। तो वेलोसिटी का एक्सप्रेशन बन रहा है अपने पास कितना, v equals to two t plus six. तो velocity is inversely proportional to t, नहीं, velocity varies linearly with t, velocity varies linearly with t, ये ऑप्शन अपना करेक्ट बैठ रहा है। Velocity is proportional to under root t, नहीं, तो velocity is varies linearly with t, वेग टी के साथ रैखिक रूप से परिवर्तित होगा, ऑप्शन नंबर टू थर्टी नाइन का। Initial velocity of particle is zero, नहीं, इनिशियल वेलोसिटी के लिए t is equal to zero रखेंगे तो आपके पास initial velocity t is equal to zero पर इनिशियल वेलोसिटी कितनी आ जाएगी, सिक्स आ रही है, तो ये ऑप्शन भी सही नहीं है। चलें अपन आगे, थर्टी नाइन का आंसर रहेगा अपना टू। नेक्स्ट चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर फोर्टी पर। Two bodies are thrown with same initial velocity at angle theta and ninety minus theta respectively. Okay, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे, ठीक है, their maximum heights are in ratio, उनकी अधिकतम ऊंचाइयों का अनुपात। अपने पास दो वस्तुएँ जो है, एक थीटा पर और एक 90 माइनस थीटा कोण पर प्रक्षेपित की गई हैं, तो अधिकतम ऊंचाइयों का अपने को अनुपात बताना है। क्वेश्चन में आप ध्यान रखेंगे, आपको रेंज नहीं पूछी हुई है। थीटा और 90 माइनस थीटा पर अगर आपको रेंज का रेशियो पूछा जाए R one raise to R two, तो रेंज का जो रेशियो रहेगा that will be one is to one. पर क्वेश्चन में आपको मैक्सिमम हाइट्स का रेशियो पूछा हुआ है। मैक्सिमम हाइट्स के लिए चलते हैं। मैक्सिमम हाइट एच, एच जो होता है equation u square sine square theta upon क्या होता है टू जी। तो इसको एच वन बोल देता हूं जब तो ये हो जाएगा थीटा, और एच टू बोल दूँगा तो क्या हो जाएगा हमारे पास यू स्क्वायर साइन स्क्वायर लग जाएगा यहाँ पर कितना 90 माइनस थीटा अपॉन क्या हो जाएगा टू जी। डिवाइड कर देते हैं, डिवाइड में टू जी से two G cancel, U square से यू स्क्वायर कैंसिल, हमारे पास H one upon H two इधर बन जाएगा sine square theta upon sine 90 minus theta जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा अपना कॉस थीटा हो जाएगा। ठीक है, तो कॉस थीटा के अकॉर्डिंग ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, तो अपना रिजल्ट रहेगा sine square theta upon cos square theta. एक बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है, चालीसवीं का रिजल्ट रहेगा अपने पास तीन, sine square theta upon cos square theta. Square में वैसे भी और कोई ऑप्शन नहीं है, तो sine square theta upon cos square theta. चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 41 पर। 41, a particle is thrown with speed u at an angle theta with the horizontal. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे, when the particle makes an angle theta with the horizontal, sorry theta नहीं है, phi है, okay, phi दिया हुआ है। The when the particle makes an angle phi with the horizontal, its speed is v, then v is equal to, okay, चलो अपने को कुछ सिचुएशन दे रखी है। एक पार्टिकल है जिसको अपन ने u इनिशियल वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया है कितने पर, थीटा एंगल पर। तो ये अपने मोशन में कहीं जा रहा है, उस टाइम पर इसका हॉरिजॉन्टल से एंगल कुछ फाई हो जाता है, तब इसकी वेलोसिटी जो है वो कितनी है, v है। ये एंगल अपने पास कितना हो गया, फाई, वेलोसिटी कितनी हो गई, v। तो उसने ये पूछा है कि v की इक्वेशन या v की वैल्यू क्या रहेगी। हम ये जानते हैं प्रोजेक्टाइल के लिए इस पूरे पाथ पर जो वेलोसिटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट रहेगा वो हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट अपने पास क्या रहेगा, this will be u cos theta. तो यहाँ पर भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की बात करूँ तो वो कितना रहेगा, u cos theta. और अब इस v का अगर मैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की बात करता हूँ तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, this will be v cos phi. कहने का मतलब इस पॉइंट पर v जो कि हॉरिजॉन्टल से फाई एंगल क्रिएट कर रहा है, ये v, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बोलूँगा तो ये कितना हो जाएगा, v cos phi। और ये किसके बराबर रहेगा आपके u cos theta के क्या रहेगा, बराबर रहेगा। उसके अकॉर्डिंग v की बात करें तो ये हो जाएगा u cos theta into इसको भेज देता हूं मैं नीचे, ये हो जाएगा मेरे पास कॉस फाई, जिसको उल्टा लिखेंगे तो v will be equal to क्या हो जाएगा u cos theta into क्या लग जाएगा अपने पास sec phi। एक बढ़िया question, u cos theta sec phi, थोड़ा सा ध्यान से अपन देखेंगे, ऑप्शंस काफी क्लोज दिख रहे हैं, कॉस और कॉस नहीं है, ये सेक है पर ये थीटा है, अपने को सेक चाहिए फाई में, sec phi, option number 3। 41 का अपने पास क्या बनेगा ऑप्शन नंबर 3। एक बढ़िया क्वेश्चन, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 42 पर चलते हैं। 42 बोल रहा है a wire have mass of this much, कुछ डेटा दिया है, the radius of this much and length of this much, the maximum percentage error in the measurement of its density will be. एक तार का द्रव्यमान इस प्रकार से दिया गया है, त्रिज्या इस प्रकार से दी गई है और उसकी लंबाई जो है इस प्रकार से दी गई है, तो घनत्व के मापन में अधिकतम प्रतिशत त्रुटि होगी। ठीक है, सबसे पहले तो अपन इक्वेशन पर चलेंगे, घनत्व कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, rho that is mass upon क्या हो जाएगा density, that is equal to mass upon volume, घनत्व द्रव्यमान बटा आयतन, मास वॉल्यूम हो जाएगा एरिया इनटू लेंथ, और एरिया इनटू लेंथ में अपने पास वायर है तो अपन पाई आर स्क्वायर रेडियस, वायर होगा अपने पास ऐसा, ठीक है, तो इसकी हो गई रेडियस ये अपने पास आर, तो पाई आर स्क्वायर इंटू कितना हो जाएगा ये एल। अगर मैं डेंसिटी की बात करूं तो percentage error delta rho upon क्या हो जाएगा मेरे पास rho, that is equals to, और इसमें परसेंटेज एरर है तो इसको 100 से भी मल्टीप्लाई करूंगा, इसमें लगा देते हैं सारे एरर के रूल, ये तो कांस्टेंट है इसका तो कोई मतलब नहीं है, या बन जाएगा delta M upon M plus error additive, यहां पर हो जाएगा 2, ये हो जाएगा delta R upon R plus क्या हो जाएगा हमारे पास डेल्टा एल अपॉन एल, ये साथ में 100 भी, ठीक है। तो वैल्यूज को पुट करते हैं यहां पर, delta M upon M, delta M की वैल्यू कितनी है 0.003 अपॉन कितना है 0.3 प्लस 2 इंटू ये कितना दे रखा है 0.005 अपॉन कितना हो जाएगा 0.5 प्लस डेल्टा एल की वैल्यू दे रखी है 0.06 अपॉन कितना चल रखा है 6, पर अपने को पता है कि यहां पर अपने को इसको 100 से भी मल्टीप्लाई करना है ताकि सीधी सीधी परसेंटेज एरर निकलेगी, 100 से मल्टीप्लाई करें इसको 100 से, ये दोनों डेसिमल इधर शिफ्ट और 0.3 से 0.3 कैंसिल, तो पहली टर्म जो बनेगी that will be 1 plus, इसको यहां पर ले जाऊंगा तो ये दोनों डेसिमल इधर शिफ्ट, 0.5 से 0.5 कैंसिल, और यहां पर अपने पास क्या बन जाएगा 2 इंटू ब्रैकेट में बन जाएगा 1 प्लस, इसको मैं इधर ले जाता हूं तो 0.6, दोनों डेसिमल इधर 6 से 6 कैंसिल, और हमारे पास यहां पर क्या बन जाएगा 1। तो डेसिमल अगर अपन यहां पर सॉल्व करके देखें तो डेंसिटी में जो परसेंटेज एरर आने वाली है ये होगा 1 प्लस 2 प्लस कितना हो जाएगा 1, मींस कितना आ जाएगा 4%, और परसेंटेज एरर ही हमने को पूछा हुआ है।
तो हमारे पास जो रिजल्ट बनेगा that will be 42 का आंसर नंबर 4, 4% will be the result. ठीक है, एक बढ़िया क्वेश्चन है जिसमें आप लोग को सारी चीजें थोड़ी सी ध्यान रखनी पड़ेगी। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। 43, 43, if f x, f is equals to x square then relative error in f is given by, यदि f बराबर x square हो तो f में सापेक्ष त्रुटि, ठीक है, सिंपल बात है, x square है तो सापेक्ष त्रुटि क्या होती है, delta f upon f। Error के रूल्स यूज करेंगे तो ये हो जाएगा 2 डेल्टा x upon क्या हो जाएगा x, 2 delta x upon x, 2 delta x upon x। 43 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा कितना, 4। ठीक है, चलते हैं अपन 44 पर। 44, if omega is this and r is this, ठीक है, दो वेक्टर दिए हैं, what will be the linear velocity of the particle. यदि कण का ओमेगा सदिश या हमारे पास कोणीय वेग सदिश इस प्रकार से दिया गया है और r हमारे पास इस प्रकार से दिया गया है तो कण का रेखिक वेग होगा। ठीक है, तो देखते हैं, हम लोग जानते हैं v is equals to क्या रहेगा हमारे पास, v vector that is equals to omega vector cross क्या होता है, r vector. तो v vector को अगर मेरे को सॉल्व करना है तो मैं अरेंज कर देता हूं, ये i, ये हो जाएगा j और ये हो जाएगा मेरे पास k। इधर वैल्यूज को अरेंज करते हैं, ओमेगा कितना है 3 माइनस का 4 और ये हो जाएगा मेरे पास कितना 1, ये बन जाएगा मेरे पास 5, इधर बन रहा है मेरे पास माइनस का 6 और ये कितना है 6। वैसे तो मैं इसको पूरा सॉल्व कर सकता हूं, पर मैं ये देख रहा हूं कि अपने पास पहले ऑप्शन में ये दोनों ऑप्शन ही सेम लग रहे हैं, तो मैं पहले देख चेक कर लेता हूं आई का जो मल्टीप्लायर रहना है वो अपने पास 6 आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर अलग ही आ रहा हो तो अपना, अपना आंसर ही क्या हो जाएगा, सेट हो जाएगा। आई इधर से इधर छह इंटू चार ये कितना हो जाएगा मेरे पास माइनस ट्वेंटी फोर, माइनस ये कितना हो जाएगा मेरे पास छह इंटू एक, माइनस छह इंटू एक, this will be minus six, minus minus plus और माइनस का ट्वेंटी फोर, तो ये बन रहा है माइनस एटीन आई कैप बन रहा है, माइनस एटीन आई कैप। तो अपने पास एक ही ऑप्शन है जिसमें माइनस एटीन आई कैप की सिचुएशन चल रही है, आपको पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर 6 बन रहा होता तो फिर अपन इसको आगे सॉल्व करके चेक करते, बट अभी यहाँ पर नहीं बन रहा है तो अपने पास सिचुएशन जो है उसके अकॉर्डिंग 44 का आंसर नंबर कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है, चलते हैं अपन आगे। Question number 25, figure below shows a body of mass m moving with uniform speed on a circular path of radius r. What is the change in acceleration in going from P1 to P2? ठीक है, ओके। चित्रानुसार एक m द्रव्यमान का कण r त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर एक समान चाल से गति कर रहा है, तो बिंदु P1 से P2 तक जाने में कण के त्वरण में परिवर्तन होगा। त्वरण हम लोग जानते हैं एक्सेलरेशन के लिए, एक्सेलरेशन हमारे पास एक वेक्टर क्वांटिटी है और P1 पर अगर अपन बात करते हैं तो इसका एक्सेलरेशन जो रहेगा वो इधर की तरफ रहेगा, जिसको मैं बोल देता हूं A1, और P2 पर जाएंगे तो यहां पर एक्सेलरेशन जो रहेगा वो इधर रहेगा और इसको बोल देते हैं A2। और A1 और A2 में जो एंगल बन रहा है वो कितना बन रहा है अपने पास 90 डिग्री।
ठीक है, अभी इसने जो चाल बोल रखी है that is same, यानी कि स्पीड सेम है, यानी कि A1 का मैग्नीट्यूड और A2 का मैग्नीट्यूड ये दोनों कितना हो जाएँगे, centripetal acceleration that is v square upon क्या हो जाएगा r। पर इसने चेंज पूछा है, चेंज डेल्टा ए वेक्टर, ये हो जाएगा मेरे पास कितना A2 vector minus कितना हो जाएगा A1 vector, और दोनों के बीच में एंगल कितना है 90 डिग्री है। बेसिकली ऐसा नहीं लिखना चाहिए इसको, इसको अभी बाद में ऐसे लिखेंगे। अभी तो ये है अपने पास कौन, delta A vector, change in acceleration vector that is A2 vector minus क्या हो जाएगा A1 vector हो जाएगा। ठीक है, क्या बात समझ में आ रही है? तो उसके अकॉर्डिंग अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में एंगल कितना चल रहा है, that angle is 90 degree. ठीक है, तो ये डेल्टा ए वेक्टर का अगर मैग्नीट्यूड बोलूं तो ये कितना हो जाएगा अंडर रूट ऑफ, ये हो जाएगा मेरे पास कितना ए वन स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा ए टू स्क्वायर, एंगल इनके बीच में 90 डिग्री है तो कॉस वाली टर्म यहाँ पर इंक्लूड में नहीं कर रहा हूँ, minus two A B cos theta. ठीक है, अंडर रूट है, इसकी वैल्यू भी वी स्क्वायर अपॉन are, इसकी वैल्यू भी कितनी है वी स्क्वायर अपॉन are, तो अपने पास जो v square upon r whole square plus ये हो जाएगा वी स्क्वायर अपॉन आर का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, तो रिजल्ट अपने पास बन जाएगा v square upon r under root two, v square upon r under root two. तो ऑप्शन नंबर अपने पास क्या हो जाएगा फोर, फोर्टी फाइव का आंसर रहेगा फोर्थ। आप ये ध्यान रखें, हमारे पास एक्सेलरेशन सर्कुलर मोशन में अगर अपन बात कर रहे हैं तो acceleration v square, centripetal acceleration v square upon r रहेगा, बट जैसे जैसे पार्टिकल की पोजीशन चेंज होती है एक्सेलरेशन वेक्टर जो है वो चेंज होता जाता है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 46 पर। A stone is thrown vertically upward with speed u from the top of the tower and reaches to the ground with velocity 3u. ठीक है, the height of the tower is, एक कण को मीनार के शीर्ष से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर u चाल से फेंका गया है, कण पृथ्वी पर 3u वेग से पहुँचता है तो मीनार की ऊंचाई क्या होगी? ठीक है, देखते हैं, यहाँ पर डायग्राम बना लेते हैं। ये रही अपने पास मीनार, ऊंचाई ले लेते हैं इसकी कितनी h, इधर की तरफ फेंका है कितने से u से, और जब ये वापस नीचे जब आ रहा है पार्टिकल, इधर की तरफ अपन ने फेंका है u से, और ये जब घूम के यहाँ पर आ रहा है तब इसकी वेलोसिटी कितनी है, that is 3u downward direction में। इधर acceleration due to gravity downward direction में, डिस्प्लेसमेंट पार्टिकल का यहाँ से यहाँ तक वो भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में। मैं ऊपर वाली डायरेक्शन को पॉजिटिव और डाउनवर्ड डायरेक्शन को यहाँ कंसीडर कर लेता हूँ नेगेटिव। तो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी तो कितनी हो जाएगी प्लस का u, फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी माइनस का 3u, ठीक है, एक्सेलरेशन की वैल्यू हो जाएगी माइनस का g, और डिस्प्लेसमेंट जो हो जाएगा आपके पास displacement that is equal to minus of h. Use करते हैं v square is equal to u square plus कितना हो जाएगा अपने पास two A S final velocity minus three u का क्या हो जाएगा whole square that is equal to u square plus two a की वैल्यू माइनस जी।
S की वैल्यू माइनस एच, ठीक है, three u square, this will be nine u square, इसको उधर भेजता हूं तो minus u square that will be equal to two g h, और यहां से एच की वैल्यू देखेंगे तो nine u square minus u square, eight u square upon कितना हो जाएगा ये two g. H will be equal to eight u square upon two g. Options में अगर अपन देखें तो eight u square upon two g अपना रिजल्ट बन रहा है, इसको यहां से अगर अपन कैंसिल करते हैं तो this will be four u square upon कितना हो जाएगा जी, सिंपल सी सिचुएशन, और हमारे पास आंसर नंबर हो जाएगा two, that is four u square upon g. Forty six का आंसर रहेगा अपना two, four u square upon g. ठीक है, एक बढ़िया क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं फोर्टी सेवन पर। Forty seven, a particle moves along sides A B B C C D of a square of side 25 meter. Okay, ये एक स्क्वायर है जिसमें ये कितना है 25 मीटर, ये अपने पास कितना है 25 मीटर, ये है अपने पास 25 metre, with the speed of with velocity of 15 metre per second. ये चल रहा है अपने पास कितना 15 मीटर पर सेकंड से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो इसका औसत वेग होगा, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है, अपन चलते हैं। पहले तो यहां पर अपने को देखना है औसत वेग जो होता है या वी एवरेज, एवरेज वेलोसिटी की बात करूं तो ये होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन अपने पास क्या होता है टाइम। तो यहां से अगर अपन डिस्प्लेसमेंट देखते हैं तो पार्टिकल की इनिशियल पोजीशन ये, फाइनल पोजीशन ये, डिस्प्लेसमेंट रहेगा ये, और ये हो जाएगा मेरे पास कितना डिस्प्लेसमेंट एडी। एडी जो रहेगा वो कितना रहेगा अपने पास 25, पर अपने पास यहां पर टाइम नहीं दे रखा है, ठीक है, टाइम नहीं दे रखा तो टाइम कैलकुलेट करेंगे। टाइम कैसे कैलकुलेट करेंगे, यहां पर देखो ये 25, 25, 25, टोटल डिस्टेंस कितनी ट्रेवल की जा रही है 75, और स्पीड कितनी दे रखी है इसने, स्पीड जो दे रखा है वो अपने पास कितनी है that is 15 metre per second. तो 75 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करने में 15 मीटर पर सेकंड से जो टाइम लग जाएगा वो क्या हो जाएगा distance upon speed, that is 75 upon 15, ये बन जाएगा मेरे पास कितना 5। ठीक है, तो अगर अपन वी एवरेज की बात करेंगे तो V average will be equal to ये बन जाएगा मेरे पास 25 अपॉन क्या हो जाएगा अपना 5, 25 अपॉन 5, ये हो जाएगा 5 metre per second, 5 metre per second. Average velocity will be 5 metre per second, जो बन जाएगा मेरे पास कितना 47 का, 47 का 4। Simple, 4 option means 5 meter per second will be the result and fourth will be the option 5 meter per second. ठीक है, एक सिंपल क्वेश्चन बढ़िया है, आप लोग को ध्यान रखना है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बीच में डिफरेंस, और उसी तरह से स्पीड और वेलोसिटी के बीच में डिफरेंस। ठीक है, बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन अपने को ये बोल रहा है that which of the following AT graph represents uniform motion. निम्न में से कौन सा एटी वक्र एक समान गति को प्रदर्शित करता है? यूनिफॉर्म मोशन का मतलब होता है आपके पास v will be equals to constant, V vector will be equals to constant. Uniform accelerated motion नहीं बोला है इसने, यूनिफॉर्म मोशन बोला है। यूनिफॉर्म मोशन का मतलब v vector constant. V vector constant का मतलब हमारे पास acceleration, acceleration a vector which is dv vector upon क्या हो जाएगा dt। यहाँ पर v vector constant है तो इसका जो डिफरेंशिएशन करेंगे तो वो कितना हो जाएगा जीरो, यानी कि एक्सेलरेशन हमेशा क्या रहेगा यूनिफॉर्म मोशन के लिए acceleration will be equals to zero. Acceleration zero, ये एक्सेलरेशन जीरो नहीं, ये एक्सेलरेशन जीरो नहीं, ये एक्सेलरेशन जीरो नहीं, नन ऑफ these इसमें से अपना रिजल्ट रहेगा। थोड़ा सा, थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है। 48 का अपना रिजल्ट रह जाएगा, रिजल्ट रहेगा fourth, none of these, acceleration will be zero. ये यूनिफॉर्म मोशन बोला है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन होती तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता। ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन। चलते हैं अपन 49 पर। 49, the range of projectile fired at an angle of 15 degree is 50 meter. ठीक है, if it is fired with the same speed at angle of 45 degree its range will be. ठीक है, रेंज, रेंज के लिए अगर अपन बात करते हैं तो range is proportional to sine 2 theta, यानी कि आपके पास थीटा 1 की वैल्यू दे रखी है 15 डिग्री और उस पर रेंज दे रखी है आपको आर वन, वो कितना है 50 मीटर। थीटा 2 की वैल्यू दे रखी है अपने को कितनी 45 डिग्री और रेंज 2 की वैल्यू अपने को क्या करनी है, पता करनी है। तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ R two upon R one that is sine, इधर 45 की वैल्यू रखूँ तो 2 इंटू कितना हो जाएगा 45 अपॉन साइन, इधर हो जाएगा तुम्हारे पास 2 इंटू कितना हो जाएगा 15। Are to की वैल्यू पता करनी है, आर वन की वैल्यू 50 है, साइन 90 1 और ये हो जाएगा साइन 30, साइन 30 1 बाई 2, तो ये 50 इधर, यहां से 2 ऊपर, range 2 will be equal to कितना हो जाएगा 2 into 50, this will be 100 metre. एक सिंपल क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है और हमारा रिजल्ट जो बनेगा इसमें रिजल्ट रहेगा कितना, दैट 49 के लिए 100 मीटर हमारी रेंज रहेगी, 49 that is 3, answer number 3। चलते हैं अपन लास्ट क्वेश्चन पर। Last, last question is question number 50। 50 will be equal to a particle is fired with velocity u making angle theta with the horizontal. ठीक है, what is the change in velocity when it is at highest point? एक कण u वेग से क्षितिज से थीटा कोण पर प्रक्षेपित किया गया है तो गति के उच्चतम बिंदु पर उसके वेग में परिवर्तन होगा। ध्यान रखने लायक बात है, अगर अपन यहां से फेंका है तो ये अपने पास u से फेंका हुआ है, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट रहेगा u cos theta, इसका वर्टिकल कंपोनेंट रहेगा u sin theta। और अगर अपन यहां पर बात करें तो u vector के लिए मैं बात करूं, this is initial velocity vector, ये कितना हो जाएगा u cos theta अपना हो जाएगा ये कितना i cap plus ये बन जाएगा u sin theta और ये बन जाएगा मेरे पास कितना j cap.
जब ये टॉप मोस्ट पॉइंट पर रहेगा तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर इसके पास केवल और केवल वेलोसिटी जो रहेगी v vector बोल देता हूं, और वो कितना रहेगा केवल u cos theta, और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में रहेगा तो इसका क्या रहेगा i cap, यानी कि velocity in horizontal direction that will be u cos theta i cap, और टॉप मोस्ट पॉइंट पर वर्टिकल डायरेक्शन का जो कंपोनेंट रहेगा वो क्या रहेगा, जीरो रहेगा। ठीक है, अब अपने को पूछा हुआ है change in velocity at at the highest point, यानी कि आपको बताना है v vector minus u vector. तो v vector में से u vector subtract करेंगे तो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बेसिकली अपने पास क्या बनेगा, minus u sine theta into कितना हो जाएगा ये j cap. अगर मैं इसके मैग्नीट्यूड की बात करता हूं तो v vector minus u vector that will be equal to its magnitude, negative केवल डायरेक्शन को शो करता है, इसका रिजल्ट रहेगा अपने पास कितना, u sine theta, u sine theta. Done. तो हमारे पास इसका रिजल्ट रहेगा क्वेश्चन नंबर 50 का आंसर नंबर 3, और एक सिंपल क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग का पेपर अच्छा हुआ होगा और काफी सारी चीजें हम लोगों ने यहाँ पर क्लियर करी। अगले एग्जाम्स के लिए आप लोग को ऑल the Best. अपना ध्यान रखें, सेहत का ध्यान रखें, सामाजिक दूरी बनाए रखें, and all the best for your next exam. This is for today, thank you very much.